अगर सफर है लंबा और सिलेक्शन है आपकी मंजिल, तो हो जाइए तैयार और पकड़ लीजिए अपने एग्जाम प्रिपरेशन की रेल, क्योंकि Testbook लेकर आया है शुभारंभ सेल। जी हां, इस 26, 27 और 28 फरवरी को Testbook आपके लेकर आया है सभी Testbook SuperCoaching पर अप टू 90% ऑफ एंड 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो अगर आप SSC, banking, KVS, UGC, NET, LIC, AJEE, GATE, state PSC, UPSC, defence जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस मौके को हाथ से नहीं जाने दीजिए। अभी जाइए, इस ऑफर का लाभ उठाइए, only on Testbook SuperCoaching।
Hello everyone, welcome to Testbook. Testbook पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Very good evening to all of you. मेरा नाम है सुनील बिश्नोई और आप लोगों के लिए लेके हाजिर हूँ आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सी क्लास जो आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होगी। आइए हमारा आज का जो इंपॉर्टेंट सेशन का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो स्टार्ट करता हूँ यहीं से। Very good evening to all of you. Alert are mostly appear in, आप मेरा साथ देना, कमेंट में आप लोग इनके क्वेश्चन के साथ साथ जो है ना जो पूछूँ उसका डिटेल्ड आंसर देने की भी कोशिश करना आप लोग, एक्सप्लेन मैं करूँगा ही करूँगा आप लोगों को मैं, ठीक है ना। तो आपका जो सवाल है ये कि alert are mostly appear in, alert कहाँ दिखाई देते हैं आपके, आमतौर पे अलर्ट जो है ना वो कहाँ पे दिखाई देते हैं। तो सबसे पहला सवाल जो है ना आप लोगों का यहाँ पे ये है कि चेक बॉक्स में होते हैं, कॉम्बो बॉक्स में होते हैं, डायलॉग बॉक्स में होते हैं, या इनमें से कोई नहीं। ये ऑप्शन है आपके पास में। तो अलर्ट हमें जहां पे विजिबल होते हैं वो जगह कौन सी है इनमें से। सो, अलर्ट आप लोगों को कंप्यूटर के अंदर विजिबल रहते हैं, ये जगह है आपकी एज ए डायलॉग बॉक्स के रूप में। देखो मान लो कि आप कोई वेबसाइट ओपन कर रहे हो, कोई वेबसाइट आपने चलाई है और उस वेबसाइट के अंदर आप लोगों को जो है ना एक अलर्ट आया, या I mean alert ऐसा हो सकता था कि हो सकता है ये वेबसाइट में कोई एरर है। अलर्ट आपका ऐसा हो सकता था कि हो सकता है कि इस वेबसाइट्स के थ्रू आप लोग जो है ना कुछ और परचेज कर सकते हो, डिस्काउंट ले सकते हो, इस वेबसाइट के नोटिफिकेशन आप लोगों को सेव होते रहें, आते रहें, इस टाइप के ये अलर्ट हो सकते थे, ठीक है ना। Good evening to all of you. तो इस सवाल का ठीक आंसर क्या रहेगा, सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ठीक है। अगला एक सवाल है कि which of the following generation, इनमें से कौन सी ऐसी जनरेशन है कंप्यूटर की आपकी, following generation of computer is associated with artificial intelligence. आप लोगों से ये पूछा है कि कौन सी ऐसी कंप्यूटर की जनरेशन है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई से रिलेटेड है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई से एसोसिएट करती है। आप मार्क करके आंसर कर सकते हैं, आपको आंसर आता होगा और आंसर ठीक दीजिएगा आप लोग, बिल्कुल ठीक जवाब आप ले दे रहे हैं, शाबाश, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बेटा।
जी बिल्कुल सही आंसर आप कर रहे हैं, एकदम ओके। तो देखिएगा कंप्यूटर की जो जनरेशन है, नो डाउट आप लोग आसानी से आंसर कर रहे थे, क्योंकि देखो सेवन्थ तो जनरेशन आई ही नहीं है, तो एक ऑप्शन तो आपने सीधा सीधा एलिमिनेट कर ही दिया है। रिमेनिंग फर्स्ट और थर्ड और फिफ्थ की बात की थी इन्होंने, तो देखो हम लोग थोड़ा डिटेल डिस्कशन कर लेते हैं इसका। हमारे पास में फर्स्ट जो जनरेशन थी ना, तो वहां पे हमें क्या दिखाई दिया था, वहां पे हमें दिखाई दिया था, याद रखिएगा, वैक्यूम ट्यूब जो है ना, ये दिखाई दी थी हमें। वैक्यूम ट्यूब जानते हैं आप लोग वैक्यूम ट्यूब क्या होती है? बिल्कुल जानते हैं आप लोग वैक्यूम ट्यूब जो है ना क्या होती है। वैक्यूम ट्यूब को 1904 के अंदर जो है ना लाया गया था और जे फ्लेमिंग जो है ना उनके द्वारा इनका इसका आविष्कार किया गया था। तो वैक्यूम ट्यूब जो है ना एक इलेक्ट्रॉनिक, एक इलेक्ट्रॉनिक वाल्व कहलाती थी, कांच की बड़ी सी ट्यूब होती थी, हीट होने में बहुत टाइम लगता था। पहली जनरेशन का ये टाइप था आपका। कंप्यूटर कमरे जितने बड़े हुआ करते थे, प्रोसेसिंग टाइम बहुत स्लो हुआ करती थी। कंप्यूटर को चलाने के लिए हमें एयर कंडीशन की यानी कि हमें एसी वाले रूम की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती थी। तो ये था आपका पहली जनरेशन का सफ़र। हम थोड़ा सा मूव हुए तो कौन सी जनरेशन में आए बताओ? हम आए सेकंड जनरेशन में। और सेकंड जनरेशन की अगर बात करते हो तो यहाँ हम लोगों के पास में जो है ना पहुंच गया था क्या, ट्रांजिस्टर पहुंच गया था, ठीक है ना। और ट्रांजिस्टर की अगर बात करते हो आप लोग तो ट्रांजिस्टर पहुंच तो गया, ये तो बात ठीक है हमारी, लेकिन ट्रांजिस्टर की खोज किसने की थी? 1947 के अंदर जो है ना वो खोज की थी ट्रांजिस्टर की, और खोज करी थी विलियम शॉकले ने, ठीक है ना। किसने खोज की थी बताइए? खोज की थी ये विलियम शॉकले, ठीक है ना। विलियम शॉकले के द्वारा जो है ना वो ट्रांजिस्टर की खोज की गई थी। ट्रांजिस्टर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा डिवाइस निकल के आया, आप लोगों को सबको अच्छे से पता है। एक चुटकू सा डिवाइस था और ये कंप्यूटर जो कमरे जितना बड़ा था उसको छोटा करके स्विच करके सीधा आपके कंप्यूटर, अ, को ले आया था, ऑन टेबल ले आया था। तो एक बहुत बड़ा फायदा हमारे पास में यही देखने को मिला कि कंप्यूटर ऑन टेबल आ गया आपका, ठीक है। ठीक है, थोड़ा और बेनिफिट लेके आते हैं। सेकंड जनरेशन के बाद में हमारे पास में आती है थर्ड जनरेशन। और नाउ थर्ड जनरेशन ने तो अपने आप में देखा जाए ना तो बहुत बड़ा बदलाव किया भी था। क्यों? क्योंकि यहां पे पहुंची थी आपके पास में आईसी, जो आज भी चल रही है। आईसी का मतलब इंटीग्रेटेड सर्किट होता है, एक छोटा सा चिप है। मतलब यूं समझो कि एक आपकी छोटी सा ऐसा चिप है, डिवाइस है, जिसके अंदर आपने ऐसे नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर ही डालना स्टार्ट कर दिया। आईसी को बनाते समय हम लोगों ने एक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया। आईसी को बनाते समय हम लोगों ने एक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया और उस टेक्नोलॉजी का नाम है सीमोस टेक्नोलॉजी। गुरुजी सीमोस क्या होता है? Complementary metal oxide semiconductor, complementary metal oxide semiconductor ये होता है, सीमोस होता है सर, ठीक है ना। और के साथ साथ हम लोगों ने एक वेफर टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया, इतने सारे ट्रांजिस्टर आपस में डालने स्टार्ट किए।
ये आईसी को बनाने का श्रेय जो जाता है ना वो 1957 से 59 के बीच में इसका डेवलपमेंट हुआ था और एक पर्सन थे जिनका नाम आप लोगों को शायद आता हो, इनका नाम है जैक किल्बी, ठीक है ना। इन्होंने आईसी को बनाया था और कहीं-कहीं पे आप लोग इनको फादर ऑफ आईसी कहते हैं। बात समझ में आ रही है ना आप लोगों को? बहुत अच्छे से आ रही होगी तो ठीक है सर, ये भी आ गया। लेकिन एक बात है, मुद्दई बात, कि थर्ड जनरेशन में था तो आईसी था, पर इस आईसी अब मैं देखा जाए थर्ड जनरेशन में भी आईसी था। अगर मैं मेरे से आप पूछो कि फोर्थ जनरेशन में क्या था तो भी मैं कहूँगा आईसी ही था। अगर आप मुझसे पूछो सर फिफ्थ जनरेशन में क्या था तो भी मैं कहूँगा क्या था, आईसी ही था। अब कुछ तो फर्क होगा ना सर, ऐसा थोड़ी ना है कि सभी जनरेशन में आईसी आ गया तो ऐसे थोड़ी ना, कुछ तो फर्क होगा ना। हाँ चलिए वही फर्क बताते हैं क्या था। देखो थर्ड जनरेशन की जो आईसी थी ना बेटा, वो आईसी थी इस तरीके की कि एक का नाम था small scale integration. Small scale integration का मतलब है कि एक ही आईसी है, उसके अंदर आपने ट्रांजिस्टर एक से लेके दस तक जो है ना वो ट्रांजिस्टर डाल दिए। अब शायद तुम समझ गए होंगे कि एक आपने एक ऐसा पैकेट लिया और इस पैकेट के अंदर आप लोगों ने जो है ना वो इस तरीके से एक साथ कई सारे ट्रांजिस्टर जो है ना वो डाल दिए, आपने ऐसे दस ट्रांजिस्टर ऐसे आपस में करके मिला के डाल दिए। ये था स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन था। वक्त के साथ में हमें थोड़ी और टेक्नोलॉजी चाहिए थी तो हमने थर्ड जनरेशन में ही बाद में क्या कर दिया, मीडियम स्केल इंटीग्रेशन लेके आए हम लोग, ठीक है। ये बाकायदा पूछे जाते हैं, इनके फुल फॉर्म याद रखना, मैं बोल रहा हूं स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन, बाद में मीडियम स्केल इंटीग्रेशन है। सर मीडियम स्केल इंटीग्रेशन में क्या हुआ? तो बेटा मीडियम स्केल इंटीग्रेशन में हुआ ये कि हम लोग लोगों ने ट्रांजिस्टर दस से बढ़ा के सीधा पाँच सौ तक कर दिए हम लोगों ने। अब थोड़ा और सुकून का काम है, थोड़ा और यूं समझिएगा स्पीड वाला काम हमारे पास में आया, हल्का सा स्पीड और बढ़ गया हमारे पास में, ठीक है। चलिए थोड़ा और आगे चलते हैं, हमें और ज्यादा स्पीड चाहिए थी तो हम लोग पहुंच गए सीधा सीधा फोर्थ जनरेशन के अंदर और यहां पे हमने यूज किया लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। और लार्ज स्केल इंटीग्रेशन को देखा हमने तो हमने क्या किया, पाँच सौ से बीस हजार ट्रांजिस्टर जो है ना हमने यूज करना स्टार्ट किया। अब आप समझ सकते हो ना, एक तो जहां दस लोग काम कर रहे हैं वहां बीस हजार काम कर रहे हैं, तो स्पीड तो बढ़नी ही है, अपने आप में एक्यूरेसी तो और अच्छी आनी ही आनी है। सही बात बोल रहे हो सर आप, ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है ना। अब थोड़ा और आगे बढ़े, इसी जनरेशन में आया वी एल एस आई आया, यानी कि वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन आया। और ये वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन ने तो कहूंगा दुनिया में एक प्रकार की क्रांति ही ला दी है। बीस हजार से लेके दस लाख तक के ट्रांजिस्टर जो है ना इसने यूज किए। क्रांति इसलिए ला दी क्योंकि इसको आज भी यूज किया जाता है, इसी को ही एक्चुअली माइक्रो प्रोसेसर के नाम से जाना जाता है। आपके कंप्यूटर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से एक सवाल ये भी है कि V L S I micro processor क्या अलग-अलग है, सेम ही है, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन कोई माइक्रो प्रोसेसर कहते हो आप लोग जो आज के जमाने में इसको यूज कर रहे हो, आप लोगों को यही याद रखना है।
कोई भी पेपर के लिए देखो, सभी पेपर के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है, चिंता ना करें आप लोग, ठीक है ना। एकदम शांति से मस्त होके दो घंटे तक आज इस क्लास को एंजॉय करिएगा। वादा है कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और एकदम बढ़िया स्टैटिक से नॉलेज लेके जाओगे और सीखोगे कुछ ऐसा कि भूलोगे भी नहीं। ऐसा नहीं कि यहाँ जो सवाल पढ़ाए जाते हैं वो रट्टाफिकेशन होते हैं, क्वेश्चन पढ़ा दिया फटाफट क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर, ऐसी रट नहीं बांधी जाएगी। एक एक सवाल को बहुत ढंग से एकदम ऑफलाइन क्लास जैसा फील ले लेके पढ़ो और उसी तरीके से पढ़ा रहा हूँ। यूँ फील लग करो कि मेरे आगे मेरे टीचर सच में ही हैं और मैं उसी फील में आपको पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको लंबे समय तक ये चीज़ें स्ट्रैटेजी याद रहे, ठीक है ना। चलिए सर हम और आगे जा रहे हैं और आगे चल रहे हैं तो वीएलएसआई चौथी जनरेशन तक चलो बात ठीक है हमारे पास में। अब हम मूव कर जाते हैं सीधा पांचवी जनरेशन पे, बोले तो फिफ्थ जनरेशन के अंदर हम लोग मूव कर जाते हैं डियर, ठीक है ना। अब बात करते हैं फिफ्थ जनरेशन की, तो फिफ्थ जनरेशन के अंदर जो है ना हमारे पास में आया है अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन आया है आपके पास में, जिसको यूएलएसआई कहते हो आप लोग। और यहाँ ट्रांजिस्टर हमने बढ़ा दिए, दस लाख से ज्यादा कर दिए हम लोगों ने, ठीक है ना। और आगे अगर हम लोग और जाते हैं तो हमारे पास में आता है जाइंट स्केल इंटीग्रेशन आता है, और यहाँ ट्रांजिस्टर सौ लाख के अराउंड जो है ना वो आपके हो गए हैं। और यही जो दोनों है ना बेटा, इन्हीं दोनों को मेरे लाल आप लोग कहा करते हो क्या, एआई कहते हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहते हो, या हिंदी में इसी को आप लोग जो है ना वो कृत्रिम बुद्धिमत्ता के नाम से जाना करते हो, ठीक है ना, कृत्रिम बुद्धिमत्ता के नाम से जाना करते हो इसको आप लोग। ठीक बात समझे आप लोग, ठीक है ना। इसमें कोई आप लोगों को परेशानी मेरे हिसाब से तो नहीं होगी। ये चीज अगर आप लोगों ने पहले पढ़ रखी थी तो आपका हो गया रिवाइज, ये अदरवाइज नया है तो ठीक है सर, ठीक है बेटा, चोट ठीक है बिल्कुल ठीक है। चलिए समझ में आ गया आपको, तो थोड़ा और आगे जाते हैं हम लोग। ये सब बातें आप लोगों को इस क्वेश्चन से रिलेटेड थी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थी, एग्जाम में सीधी डायरेक्टली जो है ना आपसे पूछी जा सकती है। आ, अगला क्वेश्चन है आपका कि which among the following was India's first teraflop super computer. Bharat का पहला टेराफ्लॉप सुपर कंप्यूटर इनमें से कौन सा था? भारत का पहला टेराफ्लॉप सुपर कंप्यूटर जो है ना इनमें से कौन सा था, बताइएगा आप लोग। भारत का पहला टेराफ्लॉप सुपर कंप्यूटर जो है ना इनमें से कौन सा था? इसका ठीक आंसर परम पद्मा है अगर किसी ने दिया है तो। परम आठ हजार तो एक्चुअली इसमें ऑप्शन में नहीं है, ठीक है ना। और परम पद्मा जो है ना ये टेराफ्लॉप सुपर कंप्यूटर था आपका। अच्छा हाँ, परम से एक चीज आप लोग याद कर सकते हो, और वो क्या चीज याद करोगे कि परम कंप्यूटर जो है ना हमारा, ये याद रखना कि भारत का पहला सुपर कंप्यूटरों में से एक जाना जाता है ये, भारत का पहला, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर, ठीक है ना, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर। अगर आपको पता लगाना हो कि भारत का पहला सुपर कंप्यूटर था कौन सा, तो आप लोग सीधा कह दोगे क्या क्या कि परम 8000, ठीक है ना, परम 8000 भारत का पहला सुपर कंप्यूटर था। अच्छा, मुझसे आप ये पूछो कि परम 8000 कब आया था सर बताओ, तो परम 8000 आया था 1991 में आया था। नहीं सर, हम ऐसा नहीं पूछ रहे, हम आपसे ऐसा पूछ रहे हैं कि बताओ परम 8000 कौन सी जनरेशन में आया था। ठीक बात है, कौन सी जनरेशन में आया था? ये था आपका फिफ्थ जनरेशन का पार्ट था, पांचवी पीढ़ी का जो है ना ये पार्ट था, फिफ्थ जनरेशन का एक हिस्सा था आपका ये, ठीक है ना। कब आया था आपका ये? ये आया था पांचवी जनरेशन के अंदर आया था, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर था ये, ठीक है। अच्छा सर, पांचवी जनरेशन उन्नीस सौ इक्यानवे में आया, पर ये बताओ सर ये किसने बनाया था फिर, ये किसने बनाया था आप बताओ किसने बनाया था? ये बनाया था, दिमाग पे जोर डालो थोड़ा सा, सी डेक ने बनाया था। सी डेक का फुल फॉर्म क्या है सर बताओ दिखा कमेंट में, सी डेक का फुल फॉर्म क्या है? सी डेक ने बनाया था, सी डेक पुणे ने बनाया था ये, ठीक बात हो गई है। सी डेक का फुल फॉर्म है centre for development advance computing centre, centre for development advance computing centre जो है ना ये है सी डेक का फुल फॉर्म है, ये सी डेक ने बनाया था जी, सही बात बोली। अच्छा सर फिर एक बात बताओ, सुपर कंप्यूटर के फादर किसे कहते हैं? मतलब मेरा सवाल ये है कि फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर, ठीक है ना, father of super computer, super computer के पापा कौन है ये बताओ सर आप। हाँ, फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर कौन है बताओ, कौन बताएगा आप में से सुपर कंप्यूटर के फादर कौन है ये बताओ मुझे आप लोग, आप में से कौन सा बच्चा बताएगा father of super computer? Seymour Cray किसी ने जवाब दिया, बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है ना, बिल्कुल सीमोर करे जो है ना वो फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर है, ठीक है ना। और अगर क्रे से बात करता हूं तो पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था आपका, ठीक है ना, पहला सुपर कंप्यूटर दुनिया में पहला सुपर कंप्यूटर जो है ना वो कौन सा था? तो दुनिया में पहला सुपर कंप्यूटर जो था ना वो था C D C double six double zero था। ये सक्सेस नहीं हुआ था इतना, ये ज्यादा इतना सफल नहीं था, तो ज्यादा सफल होने वाला था कौन सा आपका, क्रे फर्स्ट था, ठीक है ना, क्रे फर्स्ट था, ये दुनिया में ज्यादा सफल होने वाला था आपका, ये याद रखना आप लोग। और अगर मैं कहूं कि सुपर कंप्यूटर का स्पीड किसमें मेजर किया जाता है तो भी शायद आप बता ही दो कि कौन सी बुरी बात है। ये भी सुपर कंप्यूटर का स्पीड में, आ, मेजर किया जाता है एफ एल ओ पी एस में, फ्लॉप्स में। फ्लॉप्स का फुल फॉर्म क्या होता है सर ये भी बता दो। तो सुपर कंप्यूटर में फ्लॉप्स जो आता है तो फ्लॉप्स का फुल फॉर्म होता है floating point operation per second, floating point operation, floating point operation per second, ठीक है ना, floating point operation per second जो है ना ये हुआ फ्लॉप्स का फुल फॉर्म। तो सर फिर ये भी बता दो कि दुनिया में सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन है आज के टाइम में, बिल्कुल बता देते हैं। ये ठहरा आपका कौन सा, फ्रंटियर है, ठीक है ना, कौन सा है, फ्रंटियर। सर इसका स्पीड कितना है भाई, तो इसका स्पीड है 1.1 एक्साफ्लॉप्स, ठीक है ना, F L O P S 1.1 exaflops जो है ना ये फ्रंटियर का स्पीड है।
ठीक है। अच्छा सर 1.1 एक्साफ्लॉप इसका स्पीड है मान लिए, ये तो बात हमने, लेकिन ये बताओ आप कि ये बनाया किसने है, ये बताओ ये बनाया किसने है डियर, ठीक है ना। तो ये बनाया था आपका एचपी कंपनी ने। एचपी हिंदुस्तान पेट्रोलियम है क्या सर? अरे नहीं भाई, ये हेवलेट पैकर्ड है, अमेरिका की एक कंपनी है, मतलब यूएसए ने ये बनाया है। सही बात हो गई ना, ठीक है ना। आ, कौन सी लंबी कहानी है भाई। हम्म? अगर आप लोग यहाँ पे पहली बार आए हैं इस चैनल पे तो प्लीज़ इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब जरूर करें। और हाँ, कोई भी कोर्स आपको लेना हो तो प्लीज़ मेरे कूपन कोड का इस्तेमाल जरूर करना, सुनील बी कूपन कोड, ठीक है ना। Testbook एप्लीकेशन को डाउनलोड करना और सुनील बी कूपन कोड जरूर इस्तेमाल करना। इस क्लास का पीडीएफ फाइल चाहिए तो आपको मेरा एक टेलीग्राम हैंडल है सुनील सर Testbook, इसको भी आप लोग जो है ना ज्वाइन कर सकते हैं सभी के सभी। चलिए तो आगे बढ़े हम लोग, और वीडियो को लाइक अगर नहीं किया है तो प्लीज़ कर देना, वो आप मेरी रिस्पेक्ट करने के नाते कर सकते हो, ठीक है ना। अगर सवाल समझ में आ रहे हैं तो भी कर सकते हो डियर। लाइव फर्स्ट टाइम देख रहा हूं सर मैं आपको, अच्छा बहुत बढ़िया, स्वागतम आपका। Who is considered as the father of computer? अच्छा कंप्यूटर के पापा ये तो देखो सबको पता है भैया, ठीक है, चार्ल्स बेबेज है। लेकिन मुद्दा ये है कि इनको पापा कहते क्यों है भैया? ये कौन है ऐसे जिनको कंप्यूटर के पापा कह दिया? ये इसलिए कह दिया क्योंकि इन्होंने एनालिटिकल इंजन बनाया था, इनपुट है, प्रोसेसर है, आउटपुट है और स्टोरेज है। ये काम इन्होंने दुनिया में पहली बार लाया कंप्यूटर में, और यही काम आज के कंप्यूटरों में भी हो रहा है, तो इसी करके इनको कंप्यूटर के पापा कह डाला। अच्छा कंप्यूटर की मम्मी किसे कहा है फिर? एडा ऑगस्टा, इन्हीं की एक स्टूडेंट है एक्चुअली, वो दुनिया की पहली प्रोग्रामर बनी है, कंप्यूटर की पहली प्रोग्रामर है एडा लवलेस ऑगस्टा, उनका पूरा नाम है। वर्ल्ड फर्स्ट कंप्यूटर प्रोग्रामर वही थी आपकी। और एक्चुअली, उन्हीं के नाम पे या उन्हीं को सम्मानित करने के लिए एडा नाम की एक लैंग्वेज भी बना रखी है, ठीक है। तो ये है, ऐसा कुछ नहीं पेपर में पूछा नहीं जाता मम्मी वाला सवाल, ये तो मैंने वैसे ही कह दिया, पर हाँ पहली प्रोग्रामर कौन थी? एडा लवलेस अगस्ता थी, ये याद रखना आप लोग, ठीक है ना। Which of the following is the basic function of computer? अच्छा कंप्यूटर का बेसिक फंक्शन पूछा है भैया, बहुत इजी है, आपको पता होगा कि इनपुट तो दोगे दोगे आप, स्टोरेज भी दोगे, आप प्रोसेसिंग भी करने वाले हो, ठीक है, बेसिक तो यही है, लेकिन इनपुट देंगे किससे हम लोग, ये तो बताओ ना, इनपुट किससे देंगे भाई? इनपुट देने के लिए गुरुजी हमारे पास में ना जो है वो कीबोर्ड हो सकता है। अब कीबोर्ड देखा जाए ना तो एक प्राइमरी इनपुट डिवाइस है, ये याद रखना आप लोग, कीबोर्ड एक प्राइमरी इनपुट है। जब कुछ नहीं आया था तो कीबोर्ड कहता है मैं आया था, जब कुछ नहीं था तुम्हारे पास तब मैं था सबके पास, ठीक है ना। कीबोर्ड एक सबसे सिंपल था आपका, यूं समझिएगा इनपुट डिवाइस। उसके बाद में माउस कहता है भैया देखो हम भी तो कोई एक इनपुट प्रकार के ही आते ही हैं, ठीक है ना। अच्छा उसके बाद में ट्रैक बॉल नाम का भी तो कहता है हम भी तो कोई इनपुट है ही है, है ना, तुम सही बोल रहे हो।
अच्छा, उसके बाद में M I C R, M I C R का मतलब है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, जो आपके बैंक के अंदर जो चेक होते हैं उनको रिकॉग्नाइज करने के लिए, ये कहता हमारा भी एक इनपुट डिवाइस है, हम भी कहते हैं। अच्छा, इसके अलावा बी सी आर है, बार कोड रीडर, जो बार कोड रीड करने वाला होता है वो भी बोला हम भी एक इनपुट डिवाइस ही हैं। इसके अलावा ये कहता है कि भैया इनपुट डिवाइस में हम लोग हमारे पास में जो है ना वो ओ सी आर भी आता है, O C R, sorry optical character recognition, हाँ ओ सी आर रिकॉग्नाइजेशन ध्यान रखना, रीडर नहीं है, पहचान, अक्षरों को पहचानने का काम करना। इसके अलावा ओ एम आर भी है सर, कंप्यूटर में गोले भर के आते हैं, टेस्ट वेस्ट जब देते हो आप लोग तो इसी का ही यूज होता है आपका, ऑप्टिकल मार्क रीडर के नाम से इसको पहचाना जाता है जी, ठीक है ना। अच्छा, और इनपुट डिवाइस की बात करते हो आप लोग तो स्कैनर कह दीजिएगा, ठीक है ना। स्कैनर जो होता है वो भी एक इनपुट डिवाइस है, हाँ सही बात है। एक आपका करता क्या है, ये जो इमेज होती है उसको डिजिटल फॉर्मेट में कन्वर्ट करता है, ठीक है, एक इनपुट डिवाइस ही है ये, ठीक है। इसके अलावा आपके पास में डिजिटल कैमरा, ठीक है ना, डिजिटल कैमरा जो है ना, ये कैमरा तो इनपुट ही होगा भैया, वो तो क्या होगा, सारी डेटा ले लेगा, कैप्चर कर लेगा ना, तो इनपुट ही हुआ। अच्छा, इसके अलावा वेब कैमरा, ठीक है ना, वेब कैम जो होते हैं आपके कंप्यूटर के अंदर छोटू सा ऊपर लगा होता है, जैसे आप गल्ला गोरियाँ कर सकते हैं, तो वो क्या है, वो भी एक आपका इनपुट डिवाइस ही है। इसके अलावा आपका होता है लाइट पेन, ठीक है ना, लाइट पेन, ये भी एक इनपुट डिवाइस है। बहुत बार पेपरों में पूछा कि डिवाइस में ऑप्टिकल स्टिक जो होती है वो किसमें होती है, लाइट पेन में। जिस पेन से हम लिख रहे हैं S T Y L, S T Y L U S, stylus pen, ये इस टाइप के पेन या सैमसंग के एस ट्वेंटी थ्री में जो एस पेन साथ में आ रहा है, समथिंग लाइक दैट, ये स्टाइलस पेन है आपके जो इनपुट दिया करते हैं आपके, ठीक है। इसके अलावा डिजिटाइजर होते हैं आपके, ठीक है ना, डिजिटाइजर जो टैब प्लेट होती है जिनके ऊपर कुछ लिखोगे तो कंप्यूटर के अंदर जो है ना वो आपका डेटा एंटर हो जाएगा, इसको भी आप लोगों को याद करना है डियर, ठीक है ना। तो ये एक इनपुट डिवाइस है। इसके अलावा अगर आप गेम खेलना चाहते हो तो जॉयस्टिक आपके पास में एक इनपुट डिवाइस आता है, ये कंप्यूटर में गेम पोर्ट से कनेक्टेड होता है डियर, याद रखना, गेम पोर्ट से। इसके अलावा आपके पास में प्रिंटर अगर है तो प्रिंटर के अंदर एक टेक्नोलॉजी होती है एडीएफ, ठीक है ना, प्रिंटर में भी खास printer ADF, automatic document feeder बोलते हैं इसको, ठीक है ना, ऑटोमेटिक डॉक्यूमेंट फीडर के नाम से जानते हैं। कभी फोटोकॉपी वाली दुकान पे गए होंगे तो कुछ कागज अपने आप वो, अ, उठाता रहता है, नोटिस किया है ना कभी तुमने, कागज अपने आप अपने आप जो है ना स्कैन करता रहता है, that is automatic document feeder. Input ही तो ले रहा है ना, हो गया ना इनपुट डिवाइस। अच्छा सर, इसके अलावा और कौन से इनपुट डिवाइस हो सकते हैं? स्मार्ट कार्ड रीडर, ठीक है ना, स्मार्ट कार्ड रीडर, ठीक है ना, स्मार्ट कार्ड रीडर जो आपके पहले चिप हुआ करती थी, ठीक है ना, उस चिप को रीड करने के लिए इसी का यूज किया जाता था आपका, ठीक है ना, इसी को ही आप लोग स्मार्ट कार्ड रीडर के नाम से जाना करते थे। प्रिंटर बेटा आउटपुट डिवाइस है, कहाँ प्रिंटर यहाँ पे।
ठीक है ना। तो ये सारे के सारे इनपुट डिवाइस है जी हमें यहाँ पे। और एक हाँ रे जिससे हम बात कर रहे हैं इसको तो हम भूल ही गए, ये माइक हमारा, ठीक है ना, माइक, इसको आप लोग क्या बोलोगे, माइक्रोफोन बोल दोगे, ठीक है ना, माइक्रोफोन, ठीक है ना, माइक्रोफोन, इसको आप लोग इनपुट डिवाइस बोलोगे। अभी फिलहाल के लिए इतने याद आ रहे हैं, हो सकता है दो चार कोई और भी निकल आए तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है ना। सर प्लीज एग्जाम कैंसिल करवा दीजिएगा प्लीज, आ, हम लोग बर्बाद हो जाएंगे। कितने लोग काम करवा के चल चले गए, कट ऑफ हाई हो जाएगा, हमारा पढ़ा लिखा सब बेकार हो जाए। हाँ आज मोदी साहब से मेरा डिनर है रात को क्लास के बाद में, नौ बजे तक क्लास है, साढ़े नौ दस बजे के आसपास डिनर पे जा रहे हैं हम, मोदी साहब के साथ में बैठ रहे हैं, बात बतिया रहे हैं, ठीक है ना, उनके साथ बातें करेंगे, फिर बताएंगे, एग्जाम के बारे में सोचेंगे, ठीक है ना। तो इतनी सी बात यार, कोई बात ही नहीं है। आज मोदी साहब के साथ डिनर पे बात करते हैं, कह देते तुम्हें, हम सुबह ब्रेकफास्ट भी उन्हीं के साथ ही किए थे, ठीक है ना। आ रहे हैं जी ट्वेंटी देशों के लोग भी साथ में बैठेंगे हमारे आज रात को, ठीक है, हम बैठ के बात करेंगे आज। हाँ छोटी छोटी बात है, कोई बात नहीं, परेशान नहीं होने का, ठीक है। वो, जो पॉइंट ऑफ सेल्स मशीन होती है, इनपुट आउटपुट दोनों की, उसमें प्रिंटर भी आता है, वो, वो सॉरी प्रिंट भी निकाल देता है ना स्लिप आपका, वो दोनों काम करता है, ठीक है ना। चलिए जी, तो ये तो बात आपको समझ में आई, ये all these are input devices, ये सारे के सारे इनपुट डिवाइस ही होते हैं, इनको डियर आप लोगों को यहाँ से याद करना है डियर, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं, बहुत सारे बच्चे जैसे टच स्क्रीन कह रहे थे या कुछ और कह रहे थे, अब वो थोड़ा सा दिक्कत आ रहा है कि ये टच स्क्रीन वाले ये डिवाइस जो है ना ये क्या होते हैं, ठीक है ना। एक सेकंड शायद स्टक हुआ है, ये रिफ्रेश करते हैं इसको हम लोग, ठीक है ना। बफरिंग है क्या? हम्म, अब देखो दिक्कत ये है कि हमें इनपुट और आउटपुट दोनों के बारे में बात करनी है, ठीक है ना। इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस दोनों देखते हैं हम लोग क्या रहेंगे हमारे, ठीक है ना। तो इनपुट आउटपुट दोनों कौन से होंगे ये दिखाते हैं आपको, ठीक है। जैसे हमारे पास में इनपुट आउटपुट दोनों की बात करते हैं, तुम जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना अगर तुम्हें समझ में आ रहा है तो, ठीक, कंटेंट अच्छा लग रहा है तो बताना, ठीक है। अच्छा बात ये करते हैं कि इनपुट आउटपुट में एक तो दोनों आता है भैया आपके आगे, टच स्क्रीन जो है ना ये आपके पास में इनपुट आउटपुट दोनों में आता है।
क्यों आता है सर? इसी टाइम तो टच कर रहे हैं, इसी टाइम पे हमें इनपुट दे रहे हैं, उसी टाइम पे आउटपुट भी तो मिल ही रहा है, दोनों काम कर रहा है ना ये, ठीक है ना। इसके बाद में बहुत देर से एटीएम एटीएम की आग लगी पड़ी है, लो एटीएम लिख देते हैं हम लोग। एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटिक टेलर मशीन। ऑटोमेटिक मत बताना, ना ही एनी टाइम मनी बताना। कुछ विद्वान तो ठहरे थे, पूछा था कि सर एटीएम का फुल फॉर्म बताइए, तुरंत कह डाला कि एनी टाइम मनी। क्यों भैया, किसने रख दिया ये? किस कौन पैसे रख के गया था वहां पे? हाँ, फूफा जी रख के गए थे कि जाते लो पैसे पकड़ लो, एनी टाइम मनी अकाउंट में है तो ही निकालोगे ना। ऑटोमेटेड टेलर मशीन है, ध्यान रखना ये। और ये दोनों टाइप का होता है क्योंकि इस, इसको एक्चुअली बोला करते हो आप लोग हाइब्रिड कंप्यूटर के नाम से जाना करते हो आप लोग। और इसके अंदर जो है ना आपका एक एनालॉग कंप्यूटर होता है आपका, ठीक है ना, और इसी के अंदर आपका जो है ना एक डिजिटल कंप्यूटर होता है आपका। आप लोग इसके अंदर इनपुट करते हो रकम को, टच स्क्रीन, टच स्क्रीन लगा है वैसे भी देख लो, इनपुट आउटपुट दोनों हो गया। बाकी इनपुट कुछ किया, आउटपुट में कुछ पैसा आपने निकाल लिया, बात ही खत्म, दोनों टाइप का हो ही गया आपका। इसके अलावा आपके पास में होता है डियर क्या, मोडेम जो होता है ना, मोडेम, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर, ये भी इनपुट आउटपुट दोनों डिवाइस होता है। इसके अलावा आपके पास में अगर मैं कहता हूं नेटवर्क कार्ड की बात करते हो आप लोग, ठीक है ना, कंप्यूटर के अंदर नेटवर्क कार्ड जो होते हैं ना नेटवर्क्स के लिए, वो आपके इनपुट आउटपुट दोनों होते हैं। कंप्यूटर में जो ऑडियो वीडियो कार्ड होते हैं आपके, ठीक है ना, audio and video, audio video card है आपके, ये भी आपके दोनों ही लैंग्वेज, दोनों ही मतलब input as well as output दोनों की तरह काम करते हैं ये। इसके अलावा आपके पास में एक फैक्स मशीन होती है, ठीक है ना। फैक्स मशीन का फुल फॉर्म आपने शायद कभी पढ़ा हो तो है फैसीमाइल मशीन होती है, ठीक है ना, फैसीमाइल मशीन होती है। ये क्या है, ये भी input as well as output दोनों की तरह काम करता है। इसके अलावा आपके पास में जो है ना और इनपुट आउटपुट कैसे काम करेगा दोनों, और होता है आपके पास में ईयरफोन होता है ना, वो भी इनपुट आउटपुट दोनों की तरह काम करता है। मतलब आप बात भी कर रहे हो तो अगले को सुनाई दे रहा है, उसमें माइक भी लगा हुआ है और के साथ साथ जो है ना आपको सुनाई भी दे रहा है, आप गाने भी मतलब चला रहे हो या अगले से बात कर रहे हो तो स्पीकर के रूप में भी यूज कर रहे हो उसको, है ना। अच्छा सर, इसके अलावा और क्या हो सकता है सर, और आपके होते हैं मल्टी फंक्शन प्रिंटर, ठीक है ना, मल्टी फंक्शन प्रिंटर। अच्छा सर, खाली प्रिंटर होता हमारा तो खाली प्रिंटर तो आउटपुट है, लेकिन ये मल्टी फंक्शन प्रिंटर ये भला कौन से हो गए? मल्टी फंक्शन का मतलब है कि इनमें स्कैनर भी है, फोटोकॉपी वाली मशीन है ना, वो मल्टी फंक्शन प्रिंटर ही है। देखो वो एडीएफ भी लगा है, ऑटोमेटिक डॉक्यूमेंट फीडर भी लगा हुआ है, स्कैनर भी है, हम कोई आधार कार्ड लेके गए फोटोकॉपी कर दो भैया इसकी, तो वो करके दे देते हैं। और ये आ, सीधा कंप्यूटर से प्रिंट करवाना चाहते हो तो खैर वो काम तो कर ही रहे हैं। तो मतलब बहुत सारे काम एक साथ कर रहे हैं, इनपुट आउटपुट दोनों डिवाइस काम लगे होते हैं। इसके अलावा कैम कोडर होते हैं आपके, ठीक है ना, कैम कोडर। कैम कोडर क्या होते हैं सर? कैम कोडर आजकल बहुत पॉपुलर है। मैं फिलहाल के लिए जो ये वीडियो बना रहा हूं ये कैम कोडर के थ्रू ही चल रही है, समझ लो।
इन कैमरा है और साइड में छोटी सी स्क्रीन निकली हुई है। तो मतलब क्या है, पहले देखो एक आंख बंद करके इससे कैमरामैन देखा करते थे, आजकल ऐसा नहीं है, आजकल छोटी सी स्क्रीन साथ में होती है, तो मतलब इनपुट तो हो ही रहा है, साथ के साथ आउटपुट भी आपको दिखाया जा रहा है। तो that is multi function, uh, type का काम हो सकता है, हाइब्रिड कैमरा जिसको कह सकते हो आप लोग। तो ये जो है आपके, ये आपके इनपुट आउटपुट दोनों डिवाइसेस होते हैं। आपके हॉस्पिटल की जितनी भी मशीनें होती हैं, आईसीयू की इंटेंसिव केयर यूनिट जो होता है, चाहे वो ईसीजी मशीन है, चाहे वो वेंटिलेटर है, चाहे वो ईईजी मशीन है, जो भी आपके हॉस्पिटल में मशीन होती है तो वो इनपुट आउटपुट दोनों की तरह काम करती दिखाई देती है आप लोगों को, ठीक है। इसके अलावा आप पेट्रोल पंप की जो मशीन है ना, पेट्रोल पंप जो मशीन होती है वो भी आप लोग इनपुट आउटपुट दोनों की तरह काम करते हैं। आपने कुछ रुपयों का तेल डलवाने के लिए कहा, आपको प्रिंट आउटपुट में वो तेल दे देता है डियर, ठीक है ना। लेवल जो पढ़ रहे हो बेटा वही रहेगा, ठीक है ना, पढ़ते रहो आप लोग, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया, एक बार मुझे कमेंट करके बताओ आप लोग, ये बात समझ में आई है आप लोगों को? हम्म, जो एटीएम कह रहा था या टच स्क्रीन कह रहा था, हम्म, बोलिएगा समझ में आया कि नहीं आया आप लोगों को, जल्दी बताइए मुझे, ठीक है ना। ये समझ में आ गया है कि नहीं आया है आप लोगों को? आ गया सभी को समझ में? हाँ जी, सफिशिएंट है बेटा, पढ़ लो एक बार, ठीक है। चलो आगे बढ़े हम लोग। अगला सवाल है कि which of the following are example of analogue computer. अभी आपसे ये पूछा है कि एनालॉग कंप्यूटर का क्या एग्जाम्पल है, ठीक है ना। एनालॉग कंप्यूटर का क्या एग्जाम्पल है बताइए। नौ बजे तक चलेगी, कल चलेगी क्लास, रात को नौ बजे तक, ठीक है जी। एनालॉग कंप्यूटर का एग्जांपल होता है भैया कि रेजिस्टेंस ऑफ कैपेसिटर होता है, सिग्नल फ्रीक्वेंसी है, वोल्टेज है। एनालॉग कंप्यूटर वो होते हैं जिनके नीडल्स जो सुई के माध्यम से आपको कुछ बताते हैं मेजर करके। कुछ एग्जांपल देता हूं आप लोगों को मैं। एनालॉग कंप्यूटर वो होते हैं जिनका इनपुट तो होता है ना आपका, ये भी एनालॉग ही होता है। कुछ लोगों को कंफ्यूजन होता है कि सर एनालॉग कंप्यूटर क्या है, इनपुट एनालॉग है तो बेटा इसका आउटपुट भी क्या है, आउटपुट भी इनका होता है जी आपका एनालॉग ही होता है, ये याद रखिएगा। इनपुट भी एनालॉग और आउटपुट भी एनालॉग, एक बात हुई। दूसरी बात यह है कि ये कंप्यूटर के एग्जाम्पल में आता है भाई, गाड़ी बाइक के अंदर जो आपका स्पीडोमीटर होता है ना, जो आपको स्पीड मेजर करके बताता है, एक सुई जो होती है आपकी, वो काम इसी का, ये आपका एनालॉग कंप्यूटर ही है। ओडोमीटर जो कितने किलोमीटर आप लोग चल लिए वो आप लोग बताता है। इसके अलावा वोल्ट मीटर जो होता है, घर में पहले, आजकल तो डिजिटल आने लग गए, लेकिन पहले आप ये वो नीडल्स वाले होते ना, सौ दो सौ ऐसे कट कट करके वोल्टेज बढ़ाते थे हम लोग। हाँ, इसके अलावा एम मीटर जो करंट मेजर किया करता है, ठीक है ना। इसके अलावा जो आप लोगों का और कौन सा मीटर हो सकता है, what metre हो सकता है आपका, ठीक है ना, वाट मीटर, वाट मीटर जो पावर मेजर करता है, ठीक है ना। एक होता है आपका टैकोमीटर जो आपका आरपीएम मेजर करता है, गाड़ी बाइक में होता है ना, जो आपका रोटेशन पर मिनट मेजर करता है, वो ये रहेगा आपका, ठीक है ना। तो ये सारे के सारे आप लोगों के ये कंप्यूटर होते हैं, एनालॉग कंप्यूटर होते हैं, गैल्वेनोमीटर भी हो सकता है बिल्कुल। In which of the following industries are touch screen used, इनमें से कौन सी इंडस्ट्री के अंदर हम लोग टच स्क्रीन का इस्तेमाल किया करते हैं भाई? एकदम बढ़िया सवाल है, इजी सवाल तो खैर है ही है, नो डाउट। हम्म जी, टच स्क्रीन हम लोग heavy industry, automatic ATM machine हुआ या मेडिकल फील्ड हुआ, <clears throat> इन सभी में ही इस्तेमाल करते हैं। The system unit of personal computer typically contain which of the following. Personal computer system में आमतौर पे निम्नलिखित में से क्या होता है? आमतौर से पर्सनल कंप्यूटर में क्या होगा? जब सरकारी ऑप्शन कहीं दिखता है ना तो आंखें बंद करके आप सरकारी ऑप्शन की तरफ जाने की कोशिश करते हैं, ठीक है ना। बिल्कुल, आप देखो ये बात सोचो, आपके पास में कंप्यूटर है, कंप्यूटर का साइज वाइज हम थोड़ी कैटेगराइज्ड करते हैं उनको, साइज वाइज देखते हैं कौन कौन से कंप्यूटर होंगे, किस किस के बाद में कौन सा आएगा। अगर हम कहें सबसे छोटा कंप्यूटर कौन सा है तो मेरा जवाब ये रहेगा हमारे पास में यहाँ पे साइज में ना एम्बेडेड कंप्यूटर जो होता है ना ये सबसे छोटा होता है। इसको आप लोग बोलते हो एक यूनिट काम करने वाला कंप्यूटर बोलते हो भाई, ठीक है। और ये आपके होम ऑटोमेशन में जो है ना जरूर यूज होता है, होम ऑटोमेशन, ठीक है। होम ऑटोमेशन में जो है ना ये इस्तेमाल होने वाला ये कंप्यूटर है, मतलब घरों के अंदर इस्तेमाल होने वाला, जैसे एसी है, माइक्रोवेव ओवन है, क्लैप स्विच है, ऑटोमेटिक कोई काम, कोई पंखा आ गया आजकल, कुछ ऐसे काम है, उनको एम्बेडेड कंप्यूटर कहते हो आप लोग। थोड़ा हम आगे बढ़े तो हमारे पास में कंप्यूटर आया जिसको आप लोग कहते हो माइक्रो कंप्यूटर कहा करते हो। और ये माइक्रो कंप्यूटर जो है ना ये जनरल पर्पस कंप्यूटर होते हैं। इनमें एक यूजर होता है, मतलब काम करने वाला एक, बट ये जो काम है ना ये कई सारे कर सकते हैं, I mean ये मल्टीटास्किंग होते हैं। आपका मोबाइल है उसमें काम तो आप चार पांच कर सकते हो, ठीक है ना, लेकिन चलाने वाला तो एक ही होगा ना। ये मेरा कंप्यूटर है, इसमें काम तो मैं कई सारे कर सकता हूं, लेकिन मैं यूज तो एक बार में एक ही करूंगा ना। ये माइक्रो कंप्यूटर है, इन्हीं को ही आप लोग पीसी कहा करते हो, इन्हीं को ही आप लोग जनरल पर्पस कंप्यूटर भी कहते हो, इन्हीं को ही होम यूज कंप्यूटर कहते हो आप लोग। ये सामान्य उद्देश्य से सामान्य कंप्यूटर है, गाने चला लिए, पीपीटी बना ली, वर्ड पावर पॉइंट ऐसे सॉफ्टवेयर आपने खोल लिए, यही आपके पास में यहाँ से याद कर लेना है डियर, ठीक है। चलिए सर, इसके बाद में आगे की बात करो तो तीसरा हमारे पास में कौन सा आएगा? पढ़ रहे हो तुम लोग, काहे दांत क्यों निकाल रहे हो जी?
हाँ ये सही कहा भैया। डीजे भैया आपके पास में बुकिंग आई है शादी में डीजे लेके जाने के लिए, तो डांस करेगा तो जरूर ले जाऊंगा। हम्म, सही है, सही है, गजब। अब नचवाऊं तुम्हें मैं? हम्म, इधर नाच लो बेटा, माइक्रो कंप्यूटर पे भी नाच लो, ये बीट भी बहुत अच्छी है, माइक्रो कंप्यूटर पे भी नाच। हाँ पीडीएफ मिलेगा, मिलेगा, सुनील सर Testbook नाम के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, मिलेगा। आ जाओ इधर नाचो, आ जाओ देखो नाचो। साइज ऑफ कंप्यूटर में एम्बेडेड कंप्यूटर, पहले इस पे नाचना। डीजे वाले बाबू एम्बेडेड कंप्यूटर और माइक्रो कंप्यूटर दोनों के गाने लगा दो, ठीक है। उसके बाद में बात करते हैं हम लोग, ठीक है ना। दूस-, तीसरे पे नाचते हैं, आ जाओ आप, ठीक है ना। कोई बात नहीं, नाचो, नाचना बहुत जरूरी है, पर अभी फिलहाल इस पे नाचो। तीसरा कंप्यूटर आया बेटा आपका मिनी कंप्यूटर, ठीक है ना। कौन सा कंप्यूटर आया आपका? Mini computer. अब मिनी कंप्यूटर पे नाचते हैं हम लोग, ठीक है ना। अच्छा उसने विमल खाई है, जुबा केसरी है, बड़ा ऐड देखते हो तुम लोग, हाँ सही है भाई साहब। हाँ मिनी कंप्यूटर। अच्छा मिनी कंप्यूटर में क्या होता है, यूजर बढ़ गए, यूजर आपके चार से लेके और दो सौ यूजर जो है ना इसके अंदर हो गए हैं आपके। यूजर बढ़ गए तो एक स्मॉल इंडस्ट्री के अंदर इसका यूज कर सकते हो आप लोग, एक छोटी कंपनी के अंदर यूज किया जा सकता है, इकट्ठे कई सारे यूजर्स को आप लोग इकट्ठे कर सकते हो। अगला कंप्यूटर हमारे पास में आता है मेन फ्रेम कंप्यूटर, ठीक है ना। मेन फ्रेम कंप्यूटर, और मेन फ्रेम कंप्यूटर में आपने यूजर जोड़ दिए कितने, दो सौ से लेके एक हज़ार तक, और इसका यूज जनरली किया जाता है कहां पे, बैंकिंग इंडस्ट्री के अंदर जो है ना इसका यूज होता है। बैंक में जो है ना इस मेन फ्रेम का ज्यादातर यूज होता है आपका, ठीक है ना। तो ये भी एक अपने आप में इंपॉर्टेंट है याद करना। अच्छा सर, इसके बाद में अगला कौन सा इंपॉर्टेंट है आपका मेन फ्रेम, और बाद में तो फाइनली आपका आता है सुपर कंप्यूटर। ये तो मैंने तुम्हें अभी समझाया ही था ही था, ठीक है ना, ये तो तुम समझ ही गए। तो बेस्ड ऑन साइज आप इनका याद कर सकते हो। अभी आपसे ये पूछे कंप्यूटर में कॉस्ट के हिसाब से जो है ना, रेट के हिसाब से कंप्यूटर को आप लोग सेट करो, पहला दूसरा तीसरा चौथा कौन सा, तो ये सेम सीक्वेंस अप्लाई कर सकते हो आप लोग। ये थोड़ा सस्ता है, फिर महंगा और महंगा और महंगा और सबसे महंगा हो गया। आपसे कहा जाए कि आप साइज के आधार पे कंप्यूटर को एब्रीवेट मतलब थोड़ा सजा दीजिएगा, तो देखो छोटा बड़ा उससे बड़ा उससे बड़ा और सबसे बड़ा हो गया। आपसे पूछ लिया जाए कंप्यूटर को स्पीड के आधार पे बता दो आप लोग कौन सा रहेगा, भाई ये स्लो चलता है, थोड़ा और फास्ट और फास्ट और फास्ट और सबसे फास्ट हो गया ये। ऐसे ही होता है आपका, ठीक है ना। समझ में आया आप लोगों को? आया समझ में? बोलो, आया समझ में तो लाइक बटन दबा दो। हम्म, आ गया समझ में? खाना खा लिए हो, डिनर कर लिया? किस किस की सब्जी बनी है आज बताओ, क्या सब्जी बनी है घर पे? किसी ने खाना नहीं खाया? अच्छा नहीं खाया, मेरे बाबू ने खाना नहीं खाया। हम्म? प्रीति बेटा तू तो चरती रहती है, हम्म? तू खाती थोड़ी ना, तू तो चरती है बेटा। बनाया ही नहीं है सर, बन रहा है सर। नहीं सर आज न्योता खाने जाना है। अच्छा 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 ठीक। अभी तक किसी का खाना नहीं बना, कुछ नहीं बना। नहीं मैंने नहीं खाया, मैं तो बहुत लेट खाऊंगा। मैं थोड़ी देर पहले पनीर मसाला अनियन डोसा खा के आया हूँ छः बजे के आसपास। चलो बढ़िया, फिर बहुत बढ़िया, ठीक है। चलो तो अभी ये सर समझाओ आपने, चलो पूरा ये तो समझा दिया, बहुत बढ़िया किया, पर ये समझाओ कि ये माइक्रो प्रोसेसर क्या है। हम्म, बात तो ठीक है भाई सर, आपने ना कंप्यूटर पर्सनल समझाया है ये तो अभी तक तो, कि पर्सनल कंप्यूटर क्या, तो पर्सनल कंप्यूटर पे ये सारे समझा दिया आपने सर, एकदम बढ़िया समझा दिया डियर, ठीक है ना, ये तो ठीक है। लेकिन ये माइक्रो प्रोसेसर, अरे अभी तो बताया था सर ने, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, वही माइक्रो प्रोसेसर जो यहाँ यूज होता है। अच्छा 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 ठीक है सर, समझ गए हम लोग, ठीक है ना, ये तो समझ गए सर हम लोग, ठीक है ना। अच्छा इसके बाद में अब आगे की बात क्या करते हैं, आगे है डिस्क कंट्रोलर। देखो डिस्क कंट्रोलर आपके कंप्यूटर में प्रोसेसर में अपने आप में ही है, डिस्क को कंट्रोल करने के लिए। सीरियल इंटरफेस होता है जिसमें आप लोग कीबोर्ड वगैरह अटैच करते हो, पैरेलल, अ, जो है ना आप लोग वो भी इंटरफेस कनेक्ट कर सकते हो। तो ये सारे नॉर्मल चीजें थी आपकी। Which of the following known as the brain of personal, अच्छा कंप्यूटर का दिमाग तो भैया हम कहते हैं किसको, सीपीयू को, ये गलती से लगा हुआ है आंसर, ठीक है ना, सीपीयू को कहते हैं हम लोग, कंट्रोल यूनिट नहीं है, सीपीयू है कंप्यूटर का दिमाग तो, ठीक है ना। अच्छा कंप्यूटर का दिमाग सीपीयू बोला है हमने, ठीक है। सीपीयू में क्या होता है, सीपीयू में तीन चीजें देखने को मिलती है हमें। एक हमें देखने को मिलता है सर कंट्रोल यूनिट होता है, ठीक बात है। कंट्रोल यूनिट करता क्या है, होता तो है, ये काम करता है टाइमिंग सिग्नल को जनरेट करता है ये, ठीक है ना। ये क्या करता है, ये टाइमिंग सिग्नल को जनरेट करता है, किसने कब क्या काम करना है। हमारे डीजे वाले बाबू हैं, इन्होंने कब जाके कौन सा गाना बजाना है ये काम बताएगा कंट्रोल यूनिट बताएगा जी। समझ गए बात आप लोग, ठीक है ना। तो ये आपका एक प्रॉपर तरीके का काम बताने का काम करेगा, ये बात आप लोगों को यहां से याद करना है। दूसरा इसके अंदर होता है सरकार एएलयू होता है, एएलयू बोले तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। और तीसरा इसके अंदर होता है जी हाई स्पीड मेमोरी होती है, जिसको आप लोग रजिस्टर कहा करते हो। रजिस्टर को आप लोग my dear कहते हो हाई स्पीड मेमोरी, ठीक है ना। क्या कहते हो? हाई स्पीड मेमोरी के नाम से जो है ना इसको जाना करते हो आप लोग। ये कंप्यूटर में हाई स्पीड मेमोरी है आपकी, ठीक है ना। ये बात हो गई है आपकी यहाँ पे, समझ गए आप लोग। चलिए सर ये बात हम समझ गए, बहुत बढ़िया है, राधे राधे डियर, ठीक है ना। अरे डीजे तुम्हारा असली नाम तो बता दो बच्चा, ये डीजे ही असली नाम है। हम्म? चलिए सर आगे बढ़े। अगला सवाल क्या है कि which of the following define the information that comes from an external source and it is fed up into computer software. एकदम बढ़िया सवाल है, ये बताओ आप लोग। डीजे विनोद, हम्म सर कुछ लोगों को होश आ गया। अच्छा ये सत्यवान पे टोंट मारा गया है बेटा, सत्यवान टोंट ले लो। ये है उपाध्याय, my name. Upadhyay कौन सा है? धनंजय उपाध्याय। अच्छी बात है बेटा, जिस पेपर में आता है तो आप तैयारी करिएगा उसका, ठीक है ना जी। इस सवाल का सही आंसर है इनपुट है, ठीक है भैया। अच्छा इनपुट डिवाइस तो बहुत बार सर ने अभी पढ़ दिए थे, ठीक है ना। आउटपुट पढ़ा देते हैं। आउटपुट में डिवाइस एक तो आपका आता है जी मॉनिटर आता है, ठीक है ना, मॉनिटर। अच्छा मॉनिटर का जो यूनिट होता है वो क्या है? तो मॉनिटर का यूनिट होता है आपका पीपीआई, ठीक है ना। मतलब एक्चुअली ये इमेज का यूनिट कह सकते हो आप लोग प्रॉपर, ठीक है ना। ये इमेज का यूनिट होता है, एक स्क्रीन पे, एक स्क्रीन का यूनिट जो है ना वो दिखता है आप लोगों का, ठीक है ना। तो अब क्या है पीपीआई का मतलब क्या है? पीपीआई का मतलब है पिक्सल्स पर इंच बोलते हैं इसको, ठीक है ना। इसको बोलते हैं हम लोग क्या, पिक्सल पर इंच, ठीक है ना। पिक्सल्स पर इंच के नाम से जो है ना इसको जाना करते हैं हम लोग, पिक्सल्स पर इंच। एक इंच में जितना, आ, मतलब एक इंच पे जितने ज्यादा पिक्सल होंगे उतनी ज्यादा स्क्रीन का रेजोल्यूशन बढ़ जाएगा। वो तो खैर अपने आप एक कॉमन सेंस की बात है ही, ठीक है। अच्छा और इसमें क्या आता है? और इसके अंदर आता है टीएफटी आता है। सर टीएफटी क्या होता है? टीएफटी का मतलब होता है बेटा थिन फिल्म ट्रांजिस्टर, ठीक है ना। क्या होता है? थिन फिल्म ट्रांजिस्टर जो है ना, इसके फुल फॉर्म पूछे जा सकते हैं आपसे। ये एक स्क्रीन ही है पर फुल फॉर्म पूछ लेंगे, बता दो कि टीएफटी का फुल फॉर्म बता दो। और आपसे पूछा जा सकता है एलसीडी पूछा जा सकता है। एलसीडी तो आपको पता ही होगा, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले है ना। एलईडी भी शायद आपको पता होगा, लाइट एमिटिंग डायोड। आपको सीआरटी, सीआरटी क्या होता है? कैथोड रे ट्यूब होता है। तो सारे के सारे स्क्रीन के टाइप है, तो मतलब आपसे इनके फुल फॉर्म आ सकते हैं। TFT thin film transistor, LCD liquid crystal display, LED light emitting diode, CRT cathode ray tube. तो ये आपसे पूछा जाए तो आप बता ही दो, कौन मना करेगा आपको। अच्छा सर और क्या आपके हो सकते हैं डिवाइस?
और आपका हो सकता है आउटपुट डिवाइस के अंदर स्पीकर होता है, ठीक है ना। स्पीकर जो है ना आपका, ये एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है ना। अच्छा, इसके अलावा और आपका आउटपुट डिवाइस कौन सा हो सकता है, प्लॉटर होता है, ठीक है ना, प्लॉटर। अच्छा, प्लॉटर कैसे आउटपुट है, ये बड़े बड़े होर्डिंग है, फ्लेक्स बैनर है, वो कौन प्रिंट करता है, प्लॉटर ही तो प्रिंट करता है। ये बड़े बड़े जो बैनर्स होते हैं ना, चुनावी बैनर वगैरह वगैरह, एडवर्टाइजमेंट के बैनर होते हैं, वो सारे के सारे आपके प्रिंट किए जाते हैं, वह प्लॉटर ही प्रिंट किए जाते हैं आपके। प्रोजेक्टर होता है आपका, ठीक है ना, प्रोजेक्टर। प्रोजेक्टर जो है ना आपका, ये भी क्या है, ये भी एक आउटपुट डिवाइस है, प्रोजेक्टर भी आउटपुट डिवाइस ही कहलाता है आपका। अच्छा, प्रिंटर बाबा को तो भूल ही कैसे सकते हैं हम लोग, प्रिंटर, प्रिंटर आउटपुट है। प्रिंटर का यूनिट क्या होता है बोलो भाई, प्रिंटर का यूनिट क्या होता है, हम्म, प्रिंटर का यूनिट क्या है, प्रिंटर का यूनिट क्या है? स्वागत नहीं करोगे हमारा? अरे यार क्या बात कर दी तुमने, अभी माला लेके आ रहे हैं, गुलाब के फूलों की माला आ ही रही थी, अभी आ ही रही थी, तुम थोड़े जल्दी आ गए, I am very sorry यार, मतलब आ रहे हो, गुलाब की माला आ रही है। धनंजय इनके लिए थोड़ा गाना वाना बजा देना आप लोग, हाँ, हमारे डीजे वाले बाबू। बहारो फूल बरसाओ। प्रिंटर, प्रिंटर का यूनिट डीपीआई होता है, ठीक है ना, डीपीआई। डीपीआई का मतलब क्या होता है, डीपीआई का मतलब होता है जी डॉट पर इंच, ठीक है ना। डीपीआई का मतलब होता है डॉट पर इंच होता है, ये याद कर लेना आप लोग, ठीक है ना। इसके बाद में और क्या बात करें हम लोग, और हमारे पास में जो है ना बात ये थी कि, आ, प्रिंटर जो होता है आपका, इसका जो स्पीड है वो किसमें मेजर करते हो आप लोग, प्रिंटर का स्पीड मेजर करते हो आप लोग पीपीएम में, पेज पर मिनट में मेजर किया करते हो, ठीक है ना। पेज पर मिनट में जो है ना इसका स्पीड आप लोग मेजर किया करते हो, ये याद करना है आपको। अच्छा, अगली बात इंपॉर्टेंट ये आती है कि प्रिंटर के टाइप कितने हैं। तो प्रिंटर के टाइप जो है ना वो होता है, एक तो होता है आपका इंपैक्ट प्रिंटर होता है मेरे लाल, और एक प्रिंटर कौन सा होता है, एक आपका होता है नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होता है जी। कौन सा प्रिंटर होता है, नॉन इंपैक्ट होता है। इंपैक्ट का मतलब ही समझ लीजिएगा कि छाप छोड़ने जैसी कोई बात है यहाँ पे, ठीक है ना, कोई छाप छोड़ने जैसी कहानी है आपकी, उसको कहोगे आप लोग इंपैक्ट प्रिंटर, ठीक है ना। जिस तरीके से, आ, आप प्रिंटिंग, वो हैमर प्रिंटिंग की जाती है, इसके अंदर कोई स्टैंप लगाना या कोर्ट में टाइपराइटर वाली मशीन जो होती है वो इसी के ही अंदर आती है, इंपैक्ट के अंदर ही आती है। जैसे आपने अक्षर ए दबाया तो इस तरीके से इंपैक्ट पड़ेगा और अगली जगह जाके जो है ना आपका छप जाएगा, यही आपका एक इंपैक्ट प्रिंटर है।
इंपैक्ट प्रिंटर जो है ना आपका, इसके अंदर आता है एक आपका कौन सा कैरेक्टर प्रिंटर आता है, ठीक है ना। एक तो इसके अंदर आता है आपका कैरेक्टर प्रिंटर। कैरेक्टर प्रिंटर का मतलब है कैरेक्टर पर मिनट, सीपीएम में स्पीड मापते हैं, एक मिनट में कितने कैरेक्टर लिखेगा, एक मिनट में कितने कैरेक्टर लिखा जाएगा, यही इस सीपीएम का काम है। इसके एग्जाम्पल होते हैं दो, एक होता है आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है और एक आपका होता है जिसको आप लोग कहा करते हो डेजी व्हील प्रिंटर होता है आपका, ठीक है ना। एक होता है डॉट मैट्रिक्स और एक होता है आपका डेजी व्हील प्रिंटर। ये, अ, एक मिनट में एक ही अक्स-, अक्षर जो है ना, मतलब कितने अक्षर लिखेंगे एक मिनट में, एक में नहीं कर रहा हूं, एक बार में एक अक्षर लिखेंगे ये, ठीक है ना, ऐसा काम है इनका। और इसी के अंदर एक प्रिंटर और आता है जिसको आप लोग कहते हो लाइन प्रिंटर का नाम दिया करते हो, लाइन प्रिंटर। और ये लाइन प्रिंटर भैया नाम से पता लग रहा है कि ये एलपीएम होगा इसका स्पीड। एलपीएम बोले तो सर, एलपीएम बोले तो ये है कि एक मिनट में कितने, अ, लाइन लिखेगा। एलपीएम का मतलब तो यही हुआ ना, एक मिनट में कितनी लाइन लिखेगा। और इसके एग्जाम्पल क्या होंगे सर, इसके एग्जाम्पल होंगे आपका, एक तो इसका एग्जाम्पल है आपका चेन प्रिंटर और एक इसका एग्जाम्पल है आपका ड्रम प्रिंटर, ठीक है ना, ड्रम प्रिंटर, ये इसी के एग्जाम्पल आते हैं। इधर नॉन इंपैक्ट के एग्जाम्पल एग्जाम्पल है, एक तो आपके पास में है थर्मल प्रिंटर, ठीक है ना। थर्मल, थर्मल प्रिंटर के अंदर ना हीट यूज होती है, थर्मल मतलब हीट ही है, इंक नहीं होती है। एक बहुत ही खास किस्म का कागज होता है जिसको कहते हैं हम लोग wax coated paper, wax coated paper कहते हैं इसको। आपने एटीएम मशीन का या कोई बिलिंग मशीन का कागज देखा होगा तो आपने पक्का यही देखा होगा आपने, ये एक चिकना चिकना सा कागज होता है, जहां जहां ईंट पड़ती है वहां वहां से अक्सर उभर के आ जाता है। तो ये वैक्स कोटेड पेपर कहलाता है आपका ये, ठीक है ना। बड़ा ही, अ, इंपॉर्टेंट प्रिंटर है ये एक प्रकार का, जिसका यूज किया जाता है पोर्टेबल टाइप में। बस टिकटिंग मशीन है, बिलिंग मशीन है, वहां पे इसका इस्तेमाल किया जाता है बहुत बढ़िया तरीके से, ठीक है ना। चलो ये भी याद कर लेना है डियर, ठीक है ना। आ, अच्छा, एक तो बात ये हुई, दूसरी बात ये है आपकी कि थर्मल प्रिंटर के बाद में, ठीक है ना, और अरे धनंजय क्लास में बैठो यार, तुम तो लाइव अच्छे लग रहे थे, हाँ <clears throat> ऑफलाइन क्या लेना। थर्मल, अ, प्रिंटर के बाद में आपको मैं यूँ कहूँ कि एक और प्रिंटर होता है, अ, कुछ जिसका नाम क्या है, इंकजेट प्रिंटर होता है, ठीक है ना। इंकजेट, इंकजेट प्रिंटर होता है आपका। इंकजेट प्रिंटर ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कलर के रूप में बहुत यूज किया जाता है इसका। इसके बाद में एक आपका प्रिंटर आता है कौन सा, जिसको आप लोग कहा करते हो लेजर प्रिंटर, ठीक है ना। लेजर प्रिंटर ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंटर है, ठीक है ना, ये भी याद करना है आपको, ठीक है ना। इसके अलावा आपके पास में प्रिंटर होते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक, ठीक है ना, इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक है। एक आपके पास में है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, ठीक है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, ठीक है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। ये सारे प्रिंटर हैं आपके जिनको आप लोग जाना करते हो, ठीक है ना, इन्हीं चीज से ही आप लोग जाना करते हो डियर, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंटर्स हैं आपके, इनको अच्छे से आप लोग जो है ना वो याद कर लीजिएगा।
ठीक है, ये हाई स्पीड प्रिंटर कहलाते हैं, याद रखना, जो आपके न्यूज़पेपर मैगजीन वगैरह को प्रिंट करने के लिए जो है ना वो यूज किए जाते हैं आपके। ठीक है, समझ में आई आपको ये बातें? सब समझ में आ गई होगी? हाँ कहो जरा, समझ में आ गई? समझ में आई क्या आपको? कोई डाउट है किसी को तो पूछना। चलो सर आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आपका है कि which of the following comprise vital electronic component of an analogue clock. निम्नलिखित में से किसमें एक एनालॉग घड़ी के महत्वपूर्ण इलेक्ट्रॉनिक घटक होते हैं, ये बताइएगा आप लोग। कौन सा इसमें से ठीक रहेगा आपका आंसर? हम मल्टीप्लायर्स है या आपका पोटेंशियोमीटर है, ऑपरेशनल एम्पलीफायर है, या ये सारे ही होते हैं डियर। पोटेंशियोमीटर कहा है किसी ने, किसी ने कहा है सरकारी ऑप्शन। सरकारी ऑप्शन पे ज्यादा आप लोग ध्यान दे रहे हो जी। इस सवाल का ठीक जो आंसर है सारे ही ऑप्शन ठीक है, मल्टीप्लायर्स, पोटेंशियोमीटर, ऑपरेशनल एम्पलीफायर, सारे ही ये मैकेनिकल पार्ट्स के लिए हेल्प होते हैं, करते हैं डिजिटल क्लॉक में, सॉरी एनालॉग क्लॉक में। डिजिटल कंप्यूटर पूछा है processor information in which form. Digital computer के अंदर जो आउटपुट होती है, कहने का मतलब वो किस फॉर्म में होती है आपका, ठीक है, आउटपुट किस फॉर्म में होती है डिजिटल कंप्यूटर के अंदर, बताइए जरा। डिजिटल कंप्यूटर के अंदर आउटपुट जो होती है वो किस फॉर्म में होती है? अब बात ही डिजिटल की आ गई तो देखो कॉन्टिन्यूअस का तो खैर कोई चांस बनता भी नहीं है वैसे भी, ठीक है ना। अगर डिजिटल कंप्यूटर की बात आई है तो हमारे पास में कॉन्टिन्यूअस की तो कोई चांस बनता भी नहीं है, ठीक है ना। बात ही एक ही आती है डिस्क्रीट। कॉन्टिन्यूअस का मतलब होता है एनालॉग में, जिस तरीके की ये वेव है ना, ये आपकी कॉन्टिन्यूअस वेव है, ठीक है ना, इसको कॉन्टिन्यूअस वेव के ना, ये एनालॉग आपकी हो गई। डिस्क्रीट का मतलब आपका हो गया कुछ इस तरीके के, ठीक है ना, ये आपका जो है ना ये डिस्क्रीट सिग्नल्स होते हैं जिसमें one zero one zero one zero इस तरीके का आपका रहता है ये, ठीक है। तो <clears throat> इसी करके आपका आंसर जो है ना ये बी ऑप्शन सही रहेगा। Which of the following are feature of a sub notebook? Sub notebook के फीचर क्या है इसका हमारा, ठीक है ना। <clears throat> करवाते हैं बेटा, क्लास करवाएंगे, करवाएंगे, हाँ मेरे लाल करवाएंगे, रुको जरा बेटा, इतने सारे थोड़ी ना कमेंट करते हैं, ठीक है। एक में समझ में आ गया हमें।
एक जी के क्वेश्चन मैं करवा देता हूं, तुम्हारी थोड़ी सी तड़फ मिटेगी। हाल ही में नीति आयोग के तीसरे सीईओ बने हैं बीवीआर सुब्रमण्यम, ठीक है। पहले सीईओ थे अमिताभ कांत, दूसरे सीईओ का नाम था परमेश्वरन अय्यर, जिनको हाल ही में वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की पोस्ट पे भेज दिया गया। तीसरे सीईओ भी हाल ही में बने हैं जिनका नाम है बीवीआर सुब्रमण्यम। तीसरे वाइस चेयरमैन का नाम भी आपको पता है, सुमन के बेरी है। पहले अरविंद पनगड़िया थे, दूसरे राजीव कुमार और तीसरे सुमन के बेरी। चेयरमैन तो मोदी जी है ही है, ठीक है। अब सुन लिए, आगे बढ़े। <clears throat> देखो जीके जीएस तुमने कहा करवा दी ना हमने, अब ज़्यादा सीरियस नहीं लेना है, ठीक है ना। चलो इस सवाल का ठीक आंसर रहेगा ऑल ऑफ द अबो, इस सवाल का ठीक आंसर रहेगा स्मॉल फिजिकल डायमेंशंस होती है, छोटा सा होता है नोटबुक तो, larger than hand held computer, run complete version of desktop and laptop, laptop desktop के सारे ही काम जो है ना वो काम ये करता है। फुल फॉर्म ऑफ जीयूआई, खैर ये तो आप लोग जानते ही हैं, ठीक है ना। जीयूआई जो है ना इसका फुल फॉर्म क्या रहेगा आपका, जीयूआई का full form GUI graphical user interface होता है, सही बात है, ठीक है ना। Which of the following is the fastest form of a RAM and also the most expensive, so not used as a main memory but rather for cache memory. निम्नलिखित में से कौन सा रैम का सबसे तेज रूप है और सबसे महंगा भी है, इसलिए इसका उपयोग मुख्य मुख्य मेमोरी के रूप में नहीं बल्कि कैशे मेमोरी के रूप में किया जाता है। बताइए ऐसी कौन सी मेमोरी होती है जो बहुत ही फास्ट होती है आपकी, हुँ? बहुत फास्ट है ये, एस डी रैम या एस रैम है? हुँ? देखो दो मेमोरी है, एक आपकी होती है रैम के दो टाइप है, जिसका एक तो टाइप होता है नाम होता है एस रैम और दूसरा होता है आपका कौन सा डी रैम होता है। एक एस रैम है, एक डी रैम है। एस रैम का मतलब होता है डियर आपका क्या, स्टैटिक रैम होता है, static RAM, static random access memory. D RAM का फुल फॉर्म होता है आपका डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है ना, dynamic random access memory D RAM का फुल फॉर्म है। अगर मैं कहता हूं कि स्टैटिक रैम जो है ना ये होती है आपकी फास्ट, क्यों फास्ट होती है उसकी वजह जानेंगे। ये मेमोरी होती है स्लो, और क्यों स्लो होती है इसकी वजह भी है। एस रैम जो है ना ये बनी होती है किससे, फ्लिप सॉरी एस रैम बनी होती है किससे, फ्लिप फ्लॉप से बनी होती है, ठीक है। अच्छा ये किससे बनी होती है, ये बनी होती है जी हमारी कैपेसिटर से बनी होती है। एक तो यही बात हुई सीधी, कैपेसिटर या ट्रांजिस्टर मोस्फेट से जो है ना ये बनी होती है। इसके अलावा ये जो हमारी एस रैम जो होती है ना, इसको याद रखिएगा आप लोग कि ये नीड नोट एनी रिफ्रेशमेंट, ठीक है ना, need not any, need not any refreshment, ठीक है। कोई भी प्रकार की रिफ्रेश जो है ना इसके अंदर रिफ्रेशमेंट जो है ना वो नहीं होती है, कोई भी प्रकार की रिफ्रेशमेंट नहीं होती है, चेंज वेंज इसके अंदर कुछ होता ही नहीं है आपका, ठीक है ना। लेकिन ये जो है ना need refreshment in every millisecond.
Need refreshment, need refreshment in every millisecond, ठीक है ना, इन एवरी मिली सेकेंड, हर मिली सेकेंड में बदल जाती है ये, ठीक है ना, हर मिली सेकेंड में जो है ना दल बदल देती है, इसको याद रखना आप लोग। अरे भाई साहब इतने चुम्मा काहे दे रहे हो तुम रे क्लास में, क्या बात है, इतने सारे इमोजी तुमने भेजी है, उसके अंदर यहां से तुम दिल फेंक रहे हो, तो आंखों से दिल फेंकते तो चलता, तुम यहां से दिल फेंक रहे हो भाई साहब, ठीक तो हो, ठीक हो, भांग भूंग तो नहीं पी है, या कल रात वाली उतरी नहीं आज जल्दी चढ़ा ली, क्या हुआ? अभी तो टाइम ही आठ ही बजे है यार, जल्दी कैसे हो गया आज इतना, आज इतना जल्दी कैसे हो गया? एस रैम जो होती है ना ये एक्चुअली महंगी भी होती है, ठीक है ना, ये महंगी होती है, ठीक है ना, ये महंगी होती है, और ये जो होती है ना ये होती है सस्ती होती है जी, ठीक है ना, ये सस्ती होती है। तो अभी जो सवाल पूछा ना आप लोगों से वो यही पूछा है कि ऐसा आपकी मेमोरी जो आपकी कैशे मेमोरी की तरह ही यूज हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा फास्ट है और कैशे मेमोरी की तरह यूज जो है ना वो होती है आपकी यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये जो है आपकी मेमोरी, इसको आप लोग कहोगे एस रैम का नाम दोगे आप लोग, that is static random access memory का नाम दोगे डियर, ठीक है ना। तुझे बड़ा पता, खाना खाने के पहले पीते हैं, खाना खाने के बाद पीते हैं, हाँ दारू का अड्डा तो नहीं चलाते हो बेटा। तो एस रैम जो है ना आपका हो गया। सर एस डी रैम का फुल फॉर्म क्या बताना, एस डी रैम का फुल फॉर्म बताओ क्या है, एस डी रैम का फुल फॉर्म जल्दी बताओ, एस डी रैम का full form. Synchronous dynamic RAM, शाबाश, very good, synchronous dynamic RAM, ठीक है ना। इनके फुल फॉर्म आपको पता होने चाहिए, डिटेल आपको पता होना चाहिए, ये सब कुछ आपको पता रहना चाहिए, ठीक है। चलिए थोड़ा और आगे जाते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि which, uh, what is the full form of ECC memory. ECC memory क्या होती है? ये एरर करेक्टिंग कोड मेमोरी होती है, ठीक है। Which of the following model of processing has the master slave architecture as a feature? Master slave architecture इसमें से किसमें रहता है? मास्टर स्लेव आर्किटेक्चर ये ना एक फ्लिप फ्लॉप का टाइप है एक्चुअली, ठीक है ना, फ्लिप फ्लॉप के टाइप में से आता है, ये बताता हूं मैं आपको। ये शेयर्ड मेमोरी प्रोसेसिंग होती है। फ्लिप फ्लॉप क्या होता है मैं बताता हूं आपको। फ्लिप फ्लॉप, फ्लिप फ्लॉप जो है ना आपके वो पांच टाइप के होते हैं, बताता हूं मैं आपको। पहला टाइप होता है जिसका नाम है डी। ये फ्लिप फ्लॉप का काम होता है एक बिट को स्टोर करना, ठीक है ना, एक बिट को स्टोर करना, एक बिट को स्टोर करना, ये होता है फ्लिप फ्लॉप। ये पांच प्रकार के थे। पहला आपका डी फ्लिप फ्लॉप, ठीक है ना, डी Flip flop, D flip flop, D का मतलब होता है डिले, ठीक है ना, ये सबसे स्लो था। दूसरा इसके बाद में आया टी फ्लिप फ्लॉप, टी का मतलब होता है टोगल, ठीक है। उसके बाद में आया डी टी एस आर आया, S R flip flop, S R का मतलब होता है सेट रिसेट। उसके बाद में आया चौथा जेके, जैक किल्विन, एक वैज्ञानिक का नाम था। और पांचवा आया था master slave, master slave JK flip flop. इनमें सबसे फास्ट ये था, सबसे स्लो ये था, ठीक है ना। तो ये फ्लिप फ्लॉप के टाइप होते हैं जो एक बिट को स्टोर करवाते हैं वो, ठीक है ना। एसएससी सीजीएल के पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था जेके वाला, इनमें से फ्लिप फ्लॉप कौन सा है, ये क्वेश्चन आया था। तो इनमें से कौन सा था फ्लिप फ्लॉप, ये बाकी तीन चार ऑप्शन और थे और एक जेके जो है ना उसका आंसर करना था। आ, आठ बिट अगर आप कंबाइन कर दोगे तो क्या बन जाएगा, ये तो एकदम बढ़िया सवाल है और इजी तो खैर है ही है, ठीक है ना। ये बताओ आठ बिट अगर है तो इनको क्या कहोगे बताओ। नौ बजे तक की क्लास है ये वाली, ठीक है ना, पढ़ते रहना, पढ़ने आए हो तो, नहीं पढ़ने आए हो तो सलाह है आपकी। आ, सबको पता है भैया, देखो क्या है कि आठ बिट का क्या बनता है, आठ बिट का बाइट बनता है, ठीक है ना। चार बिट अगर एक साथ मिलाते तो सर निबल बना देते, और आठ बिट का तो बाइट हो गया, चार बिट का जो है ना आपका वो निबल हो गया। किलो बाइट क्या होता है आपका, एक हजार चौबीस बाइट जो होती है ना उनका किलो बाइट बनता है आपका, ठीक है ना। तो बाकी ऑप्शन भी आप लोगों को यहाँ से ये याद करना है। Full form of PCI bus, PCI bus का फुल फॉर्म क्या है बताइए। कोशिश करूँगा बेटा, देखो एक क्लास है, एक पिछले हफ्ते क्लास ली थी, कुछ और भी क्लासेस ले रहा हूँ साथ के साथ में। शाबाश, इस सवाल का ठीक आंसर क्या है? पेरिफेरल कंपोनेंट इंटरकनेक्ट के नाम से जानते हैं पीसीआई को आप लोग। पेरिफेरल कंपोनेंट जो आप लोग बाहर से, अ, पेरिफेरल कनेक्ट करते हैं, लाइक माउस है, जैसे कीबोर्ड है, जैसे मॉनिटर है, जैसे कोई डिजिटाइजर है, या कोई भी बाहर का डिवाइस आप अपने कंप्यूटर में लगाते हैं तो इन्हीं के लिए आप लोग इसका नाम लिया करते हैं।
DBMS is a well suited for data warehouse that have a large number of similar data item. निम्नलिखित में से कौन सा DBMS data warehouse के लिए उपयुक्त है जिसमें बड़ी संख्या में समान डेटा आइटम है? बहुत बड़ी संख्या में जो ना एक जैसा डेटा आइटम अवेलेबल रहता है, उसको क्या कहते हो आप लोग? डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है, in memory database management system है, आरडीबीएमएस है कि एसक्यूएल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है? ये <coughs> मैं थोड़ा सा <coughs> ऐसे कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ भाई साहब? थोड़ा क्या बात यार रहे हो, हाँ? एक यादव दूसरे यादव से, हाँ मतलब क्या हो क्या रहा है, पर कौन सा काम है? वो कह रहे हैं कि हम जा रहे हैं, हमें काम है, ये हम ये पूछ रहे हैं, बताइए ना कौन सा काम है। वाह भाई साहब वाह, गजब हो यार तुम लोग तो। हाँ चलो बता ही दो, हमें ही बता दो कौन सा काम है। हम्म? क्या बात करते हो पांडे जी आप, पढ़ लो आराम करो, कुछ नहीं रखा इनमें। ये आपका कॉल, जो कॉलम वाले डेटा रहते हैं ना, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, इसी के अंदर ही इंक्लूडेड रहते हैं ये, ठीक है ना। अगला है कि who among the following is the father of MySQL. MySQL के फादर माइकल विडेनिस जो है, ये क्वेश्चन तो कई बार पेपरों में आया है, तो खैर सिंपल सा ही है आप लोगों का ये, ठीक है। Which of the following true about fiber distributed data interface? Very important. Fiber data, uh, distributed data interface जो है ना वो इनमें से किससे रिलेटेड है आपका? फाइबर डेटा डिस्ट्रीब्यूटेड इंटरफेस जो है ना ये इनमें से किससे रिलेटेड है? It is a set of ANSI और आईएसओ स्टैंडर्ड पे बेस्ड रहता है ये, based on the token ring protocol. Range लगभग 200 किलोमीटर तक होती है, या सरकारी ऑप्शन ही ठीक है इसका? जी, इसका ठीक आंसर डी ऑप्शन सही है, ऑल ऑफ द अबव ठीक है। ये फाइबर डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा इंटरफेस जो होते हैं ना आपके, ये ISO certified fibre optic network होते हैं, टोकन रिंग प्रोटोकॉल का यूज किया करते हैं, 200 किलोमीटर तक भी एक्सटेंड इनको किया जा सकता है। हाई स्पीड जो है ना आपका, ये यहाँ से याद कर लेने हैं डियर, ठीक है ना। ठीक है बेटा, क्लास करवा देंगे। और what is the full form of HIDS? HIDS क्या होता है आपका? Host based interaction detection system, housing होता है या होस्ट इन डिवाइस सर्वर होता है? कौन सा सही रहेगा आपका? हाँ, ऑप्टिकल फाइबर केबल्स में यूज करने वाला मेथड है।
जी, इसका ठीक आंसर ए ही ऑप्शन सही है। होस्ट बेस्ड, होस्ट के ऊपर बेस्ड डिटेक्शन मेथड है। जब आपके डेटा पैकेट आते हैं उनको डिटेक्ट कर करके आगे भेजा जाता है, कोई एरर है तो उनको निकाला जाता है। Which of the following device has high bandwidth? इनमें से किस डिवाइस की बैंडविड्थ सबसे ज्यादा होती है? बैंडविड्थ स्विच की ज्यादा है, राउटर की ज्यादा है, मोडेम की ज्यादा है या ब्रिज की ज्यादा है? बैंडविड्थ मतलब एक दिए गए समय में डेटा पाथ को सेंड करना है, डेटा पैकेट्स को सेंड करना। जैसे दो एमबीपीएस कहा है तो दो मेगाबिट एक सेकंड में ट्रांसफर हो जाना, तो ये उसकी स्पीड कह सकते हो आप लोग। क्या ठीक आंसर रहेगा? जी, इस सवाल का ठीक जो आंसर है ना वो स्विच रहेगा, ध्यान रखना। इनमें से हाई स्पीड जो है ना वो स्विच की रहती है। एक्चुअली एक स्विच होता है और एक हब होता है, इन दोनों में बड़ी सिमिलरिटीज है, ठीक है ना। एक हब है और हब का ही जो है ना वो आप भाई कह सकते हो, जुड़वा भाई टाइप का ही एक होता है स्विच होता है। दोनों का ही काम क्या है? दोनों का ही काम है मल्टीपल डिवाइस को कनेक्ट करना, ठीक है ना। दोनों का ही काम होता है आपका कि ये मल्टीपल डिवाइस जो होते हैं ना आपके, उनको कनेक्ट करने में काम करता है ये, ठीक है। दोनों काम तो सेम करते हैं पर दोनों होते अलग अलग जगह पे हैं। जैसे हब जो होता है ना वो आपका रहता है फिजिकल लेयर के अंदर, ठीक है ना। ये हब, हब जो रहता है आपका वो रहता है फिजिकल लेयर में, और स्विच जो रहता है ना ये आपका रहता है कहाँ पे, डेटा लिंक लेयर में, ठीक है ना। डेटा लिंक लेयर, ये डेटा लिंक लेयर के अंदर आपका पाया जाता है। तो हब और स्विच आपको वैसे तो पता लग गया कि दोनों अलग-अलग जगह पे हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा आपकी बात करी जाए तो हब जो होता है ना ये होता है डंप डिवाइस होता है, ठीक है ना। और जो आपका स्विच होता है ना इसको आप लोग कहा करते हो क्या, इंटेलिजेंट डिवाइस के नाम से जाना करते हो। ये इंटेलिजेंट डिवाइस है, स्मार्ट और इंटेलिजेंट के रूप में इसको जाना करते हो आप लोग। हब जो है ना, जैसे ये क्या कहता है कि एक साथ सबको ब्रॉडकास्ट करता है, ऐसा समझ लीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। तो एक साथ सबको ब्रॉडकास्ट करने का मतलब है, मान लेते हैं कि यहाँ पे आप जितने बच्चे लाइव बैठे हैं, जो मैं बोल रहा हूँ वो सब, सब तक एक बार में बात पहुँच जाएगी, ब्रॉडकास्ट हो गया ये तो, ठीक है ना। यहाँ पब्लिकली इस प्लेटफॉर्म पे मैं पब्लिक पढ़ा रहा हूँ, कोई भी आएगा सब जो है ना वो देख सकते हैं। बैंडविड्थ बताया ना बेटा मैंने, दिए गए समय में डेटा ट्रांसफर होना ही बैंडविड्थ है आपका, ठीक है ना। तो जैसे दो M B P S, तीन M B P S, चार एम बी पी एस जो स्पीड है आपकी वो एक टाइप की बैंडविड्थ है, एक सेकंड में इतना डेटा ट्रांसफर हो रहा है आपका, ठीक है। तो यहाँ तो मैं कुछ भी बता रहा हूँ वो आपके पास में सबके पास जाएगा, तो मतलब इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। लेकिन अगर मैं कोई ऐप पे, मैं आपको Testbook ऐप पे पढ़ा रहा होता तो वहां पे तो वही बच्चा पढ़ सकता था जिसने कोर्स लिया हुआ है। तो ये स्विच वाला काम होता है, ये हब वाला काम होता है, ठीक है ना। अच्छा, ये राउटर क्या करता है बताना, मोडेम क्या करता है बताना, और ब्रिज क्या करता है बताना, बताना कमेंट में। हाँ जी, रेट ऑफ डेटा ट्रांसफर होता है, सही है।
I am Bihar police. अच्छा तुम बिहार पुलिस हो, इंग्लिश अच्छी है वैसे। राउटर वर्क्स ऑन फिजिकल, गलत। Bridge connect to similar network, सही है Ravi. I am from Orissa, हाँ, ये तो बात ठीक है तुम्हारी, उड़ीसा से हो आप। राउटर पाथ, एनालॉग को digital, vice versa modem. Modem is a modulator and demodulator. Enhance weak signal to high, ये रिपीटर, रिपीटर तो ऑप्शन में नहीं है। सर Testbook पर एएलपी के सेट कब आएंगे? बताते हैं, अपडेट करते हैं आपको। चलो, जिन्होंने जो बताया उसका आंसर ठीक है। स्विच तो बता दिया। राउटर का मतलब क्या होता है, ये डेटा पाथ डिसाइड करता है, ठीक है ना। डेटा को ये पाथ देता है आपका, और ये फिजिकल लेयर में नहीं होता बेटा, ये नेटवर्क लिंक लेयर के अंदर होता है, ठीक है ना। ये नेटवर्क लिंक लेयर के अंदर होता है ये, ठीक है। या इसको आप लोग जो है ना सब नेट ऑपरेटर लेयर के नाम से भी जाना करते हो, ठीक है ना। इसको आप लोग सब नेट ऑपरेटर लेयर के नाम से भी जाना करते हो डियर, ठीक है ना, सब नेट ऑपरेटर लेयर। मोडेम जो होता है ना, ये इनपुट आउटपुट दोनों की तरह काम करता है। आईओ डिवाइस है ये आपका, ठीक है ना। और इसके अंदर ए टू डी होता है और डी टू ए होता है। इंटरनेट चलाने के लिए इसी का यूज करते हो आप लोग। एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर और डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर, ये दोनों ही इसी के अंदर ही होते हैं आपके, याद रखना आप लोग, ठीक है। और जो मोडेम होता है ये आपका फिजिकल लेयर के अंदर कनेक्टेड है, ठीक है ना, फिजिकल लेयर के अंदर कनेक्टेड है। एनालॉग टू डिजिटल और डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर जो है ना उसके रूप में काम कर सकते हैं आप लोगों को, यहाँ से ये याद करना है डियर, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा एक बात और याद रखना, ये मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर तो है ही, इंटरनेट को कनेक्ट तो खैर करता ही करता है। ब्रिज का काम जो होता है ना, दो सेम नेटवर्क को आपस में कनेक्ट करता है ये, ठीक है ना। दो सेम नेटवर्क जो होते हैं, ठीक है ना, दो सेम नेटवर्क, दो सेम नेटवर्क को आपस में जोड़ता है, दो सेम नेटवर्क को आपस में जोड़ता है, ठीक है ना, आपस में जोड़ता है, ठीक है ना, दो सेम नेटवर्क को आपस में जोड़ता है ये, ये इसका काम होता है, किसका, आपका ब्रिज का। दो सेम नेटवर्क को आपस में जोड़ेगा। अच्छा, सेम नेटवर्क को जोड़ेगा सही है, पर होता कहाँ पे, जैसे दो टू लैन है, मान लो एक लैन है आपकी, ठीक है ना, ये आपकी लैन वन है और एक आपकी जो है ना वो है लैन टू है, तो इनको आपस में कनेक्ट करने का काम जो है ना ये करेगा। अच्छा, ब्रिज की अगर मैं बात करता हूं तो ये होता कहाँ पे है, ये आपका होता है डेटा लिंक लेयर के अंदर होता है डियर, ठीक है ना। कहाँ पे होता है आपका, डेटा लिंक लेयर के अंदर, ठीक है ना, डेटा लिंक लेयर के अंदर जो है ना ये आपका होता है।
अच्छा, इसके अलावा एक बात और याद रखिएगा आप लोग, जो ब्रिज होता है ना आपका, ये तो दो सेम नेटवर्क को जोड़ता है। यहाँ पे एक बच्चे ने लिखा भी है, बहुत बढ़िया, गेटवे इसके अपोजिट आप लिख रहे हो, बिल्कुल सही बात है। गेटवे, गेटवे क्या करेगा, गेटवे आपका डिफरेंट नेटवर्क को जोड़ेगा, है ना, दो डिफरेंट नेटवर्क, ठीक है ना, दो डिफरेंट नेटवर्क को आपस में जोड़ेगा, दो डिफरेंट नेटवर्क को आपस में कनेक्ट करेगा, ठीक है ना, आपस में कनेक्ट करेगा, ठीक है ना, दो डिफरेंट नेटवर्क को आपस में कनेक्ट करेगा। और बात अगर करते हैं कि ये कौन सी लेयर में होते हैं, कौन सी लेयर में होते हैं आपका यहाँ पे, तो ये ऑल लेयर में काम करता है, बिल्कुल सही बात है। ये ऑल लेयर में जितने भी आपके पास में लेयर है उन सभी के सभी लेयर में जो है ना ये काम करता है। सात लेयर होती है, सातों के सातों में ही काम करता है ये आपका, ठीक बात है। चलिए बहुत ही बढ़िया बात, इंटेलिजेंट बच्चे बैठे हैं भैया क्लास में तो, हम्म? समझ में आ गया, ठीक है ना, समझ में आ गया। ऑल नेटवर्क जो है ना, ऑल लेयर में जो है ना ये आपका कनेक्ट रहता है, ठीक है ना, ठीक है। चलो आगे बढ़े हम लोग। अगला सवाल क्या है हमारा, अगला क्वेश्चन है कि what is the maximum amount of data that is channel can trans, transmit called as, ये बताओ। चलो, एक चैनल द्वारा प्रेषित किए जा सकने वाले अधिकतम डेटा को क्या कहते हो आप लोग? सातों लेयर बता दीजिएगा। रवि बताता हूं अभी, ठीक है ना, अभी कोई क्वेश्चन और आएगा उसको एक्सप्लेन करता हूं, उसमें ही करता हूं बेटा, एक्सप्लेन जरूर करता हूं रवि, ठीक है। इस सवाल का आंसर अभी थोड़ी देर पहले एक बच्चा मुझसे पूछ रहा था, I think कौन पूछ रहा था मैंने ध्यान नहीं दिया है तो नाम तो, पर ये मुझसे पूछा था सर बैंडविड्थ क्या होता है, तो उसका जवाब जो है ना यहाँ मिल भी गया है। बैंडविड्थ का ये डेफिनेशन रहा, maximum amount of data that channel can transmit, ठीक है ना, एक चैनल जिससे maximum amount of data send किया जाए, मतलब डेटा भेजा जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोग मुझसे कहते हो कि मेरा नेटवर्क का स्पीड जो है ना वो है फाइव एमबीपीएस, ठीक है ना, फाइव एमबीपीएस ये स्पीड है, ठीक है, तो इसका मतलब पांच मेगाबाइट पर सेकंड स्पीड है। अच्छा ध्यान देना, ये अगर कैपिटल में होता है ना तो इसका फुल फॉर्म होता है बाइट होता है, ठीक है ना, और अगर मैं ये लिख देता एमबीपीएस लिखता तो ये स्मॉल में है तो इसका फुल फॉर्म होगा बिट पर सेकंड होगा, ठीक है। ये दोनों में फर्क होता है थोड़ा थोड़ा आपका, ठीक है, तो इनको आप लोग याद कर लेना है डियर, ठीक है ना।
ठीक है ना। तो इस बात को आप लोगों को समझ लेना है डियर, ठीक है ना। सर लॉगिन और साइन इन, लॉगिन और साइन इन भी बताते हैं आपको, ठीक है ना। पहले ये बात समझ में आई आप लोगों को? आप लोग मुझे ना आप में से, अ, ये बता सकते हो क्या कि बैंडविड्थ तो ठीक है, अगर मैं पूछूँ 5G के अंदर बैंडविड्थ क्या रहती है, पहले इस क्वेश्चन को कंप्लीट करते फिर बताता हूँ। 5G जो है ना आपकी 5G, इसके अंदर आपके पास में कितनी बैंडविड्थ है, और अगर मैं यही कहता हूँ 1G के अंदर कितनी बैंडविड्थ थी, तो क्या डिफरेंस रहेगा इनका आपका, ठीक है ना। और 5G और 1G जो है ना ये आपके कब कब आए थे, इनमें भी आप अगर बता सकते हैं तो बता देना मुझे। भाई सबसे पहले कौन सा देश जो है ना 5G लेके आया था आपका, ये बताना आप लोग, कौन सा देश लेके आया था आपका, सबसे पहले कौन सा देश लेके आया था ये? सारे जवाब ठीक है। जापान लिख के लेके आया था, सही है। साउथ कोरिया में 5G पूरे देश में चल गया था। 1G जो है ना ये 1979 में जो है ना ये आया था आपका, ठीक है ना। एक तो बात हुई है, इसको लेके आने वाला था एनटीटी, लेके आने एनटीटी, एनटीटी मतलब निप्पन टेलीफोन टेलीग्राफ कंपनी इसको लेके आई थी, याद रखना। और 6G का भी हाल ही में ट्रायल जो किया है ना वो भी कंप्लीट किसने किया है, वो भी कर लिया है आपका जापान ने कर लिया है। 5G की बात करते हैं तो 5G के अंदर एक जीबी पर सेकंड जो है ना आपका ये बैंडविड्थ रखा है इन्होंने, ठीक है ना। 100% 5G की बात करते हैं तो वो लेके आया था कौन, साउथ कोरिया सबसे पहले। भारत में सबसे पहले 5G जो आया है ना वो आया है 1 अक्टूबर 2022 को, मोदी जी ने लॉन्च किया था, 13 शहरों से लॉन्च किया था। 100% 5G को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य गुजरात बना है, ये याद रखना आप लोग। कंपनी लाने वाली एयरटेल, उसके बाद में ट्रू फाइव, ट्रू फाइव जी वाली वो जियो कंपनी है, ये लेके आई थी, इसको भी बात आपको याद रखना है डियर, ठीक है ना। तो ये सब समझ गए आप लोग यहाँ पे, ठीक है। हाँ जी, सेवन जी नहीं बेटा, सिक्स जी, सेवन जी तो अभी ज़्यादा ही बात लंबी फेंक दी, ठीक है ना। <clears throat> चलो ये तो तुम समझ गए। अभी थोड़ी देर पहले एक ने पूछा था कि सर आ, क्या पूछा था, लॉगिन पूछा, लॉगिन, ठीक है ना। लॉगिन जो है ना और साइन इन, ठीक है ना, इनमें क्या डिफरेंस होगा, साइन इन, ठीक है ना। लॉगिन है, साइन इन है और साइन अप भी होता है, ठीक है ना, साइन अप, ये तीनों ही देख लो आप लोग। लॉगिन का तो मतलब है कि आप लोग पहले से आपका डेटा जो है ना वो किसी वेबसाइट को पता है। जैसे फॉर एग्जांपल फेसबुक पे मेरी आईडी बनाई हुई है, ठीक है ना, मैंने मैं अपना पूरा डेटा उस पर सेव कर रखा है, मेरा नाम जो भी वगैरह वगैरह, जो भी मेरे क्रेडेंशियल सेव कर रखे हैं ना सारे के सारे, दैट इज लॉगिन है, तो उसको मैं लॉगिन कहूँगा यहाँ पे। लेकिन किसी भी वेबसाइट पे मैं जब जाता हूँ ना, किसी भी वेबसाइट पे मैं जब जाता हूँ तो वहाँ पे भी मैं क्या करता हूँ, साइन इन करता हूँ, पर उस वेबसाइट को ज़्यादा मेरे बारे में पता नहीं है। जस्ट मैंने वहाँ पे एक अपना नाम वगैरह दे रखा था, आईडी वाईडी बना रखी थी यहाँ पे पहले, तो वहाँ वेबसाइट पे साइन इन किया जाता है। किसी का पर्सनल अकाउंट होता है जहाँ पे पूरी इंफॉर्मेशन सेव रहती है, दैट इज लॉगिन। लेकिन जहाँ इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा सेव नहीं रहे वो साइन इन रहता है आपका। और साइन अप तो पहली बार किसी वेबसाइट पे कोई अकाउंट क्रिएट करते हो आप लोग, जैसे फेसबुक पे ही है, मतलब ये पहला कदम है, ये दूसरा कदम आएगा उसके बाद में, ठीक है ना। तो ये किसी वेबसाइट के लिए होता है, और मतलब आप किसी वेबसाइट पे अकाउंट वगैरह क्रिएट, आपकी कोई इन्फॉर्मेशन ज़्यादा पड़ी नहीं है, यहाँ इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा पहले से सेव रहती है आपकी, ठीक है ना। तो ये है आपके थोड़े बेसिक से ही, कॉमन से ही हैं ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका चलो ले आते हैं। Which of the following standard is used to define fibre optical. Fibre optical में क्या रहता है आपका बताइएगा। कोई वेबसाइट रहती है, जैसे वेबसाइट के अंदर आपका वेबसाइट को ओपन करना है तो उसमें आप यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के चलाते हो ना वेबसाइट को, तो वो साइन इन कर रहे होते हो आप उस वेबसाइट में। फेसबुक पे लॉगिन करते हो, वहाँ एक प्रॉपर अकाउंट, आपकी फोटो वोटो बहुत कुछ पड़ा है वहाँ पे, तो वो लॉगिन वाली चीज़ है। है तो दोनों सिमिलर ही है, साइन इन और लॉगिन आपका, लेकिन जहाँ पे अकाउंट में बहुत सारी क्रेडेंशियल्स पड़े हों वो लॉगिन में आता है, और जहाँ के मतलब सिर्फ आपका यूज़र नेम ही हो जिससे मतलब आप एक्सेस कर सको उसको, यूँ समझो। जैसे मान लेते हैं कि आ, कोई वेबसाइट पे आपने कुछ, जैसे मान लो कैनवा वेबसाइट है एक, अब कैनवा पे आपने फ्री बैनर बनाना, बनाने बैनर वगैरह बनाते हो, सारे कोई फ्री बनाते हैं, लेकिन आप उसका एक्सेस ले लो। फॉर एग्जांपल आपने पेड subscription ले लिया उस वेबसाइट का, तो अगर आप वो पेड subscription लोगे तो आपको अपनी यूजर नेम पासवर्ड डालना पड़ेगा, तो वहां पे आपकी कोई क्रेडेंशियल्स नहीं है, बस आपकी लॉगिन आईडी आपने पैसे भर रखे हैं और आपकी कोई फोटो या आपके बारे में का कुछ नहीं है उसके अंदर, तो वो एक साइन इन है। उस, उस जैसे पेज पे आप जाते हो तो उसको साइन इन बोलते हो आप लोग, ठीक है ना। Testbook एप्लीकेशन पे साइन इन कर सकते हो आप लोग, ठीक है ना, एक प्रकार से कह सकते हो, जिसपे आपका बहुत ज़्यादा क्रेडेंशियल्स नहीं है, नाम, फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी वगैरह सब कुछ ही है आपका। लेकिन हाँ, आपके पास में जैसे मान लेते हैं कि आपका ये स्नैपचैट हुआ, इंस्टाग्राम हुआ, फेसबुक हुआ, व्हाट्सअप हुआ, ये सारे लॉगिन्स में आ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपकी बहुत सारे क्रेडेंशियल्स पड़े रहते हैं, पहले से ही सेव रहते हैं ये, ठीक है। Sir CISF head constable ministerial online batch कब से स्टार्ट होगा?
इसकी जानकारी अभी तक के लिए तो नहीं है मेरे पास में, ठीक है ना, कि कब बैच स्टार्ट होगा, लेकिन मैं अपने Telegram Sunil sir Testbook पे जो है ना उसका पोस्ट कर दूंगा ज़रूर, जब भी वो बैच का नोटिफिकेशन आएगा तब, या उस पूछ के टीम से, ठीक है। आप Testbook से डायरेक्ट जुड़ने रहिएगा। चलो, ये सवाल का ठीक आंसर आपने दिया है I triple E आठ सौ दो पॉइंट आठ। अच्छा, यहाँ ऑप्टिकल फाइबर केबल है, चार पांच केबल होती है। एक तो आपकी केबल होती है जिसको आप लोग कहा करते हो डियर पैरेलल वायर केबल के नाम से जाना करते हो, ठीक है ना। ए, एक तो केबल है आपकी parallel wire cable. Parallel wire cable जो होती है ना, इस ये यूज की जाती है आपकी कहाँ पे, टेलीफोन के अंदर यूज की जाती है, ठीक है ना। ये टेलीफोन केबल के रूप में जो है ना वो यूज होती है आपकी टेलीफोन केबल। अच्छा, टेलीफोन केबल के रूप में यूज होती है, पर इसमें सिग्नल की टैपिंग बहुत आसानी से होती है, ठीक है ना। सिग्नल टैपिंग, सिग्नल टैपिंग का मतलब सिग्नल को चुराया जा सकता है आसानी से, कोई भी जो है ना आपकी बातें आसानी से सुन सकता है, इसी को बोला करते हो आप लोग क्या आ, सिग्नल टैपिंग या पैरेलल वायर के नाम से जानते हो इसको आप लोग। दूसरी बात अगर मैं करता हूं यहाँ पे, वो आती है आपकी कौन सी, ट्विस्टेड पेयर केबल, ठीक है ना, twisted pair cable, twisted pair cable, ठीक है ना, ट्विस्टेड पेयर केबल, ठीक है ना, ट्विस्टेड पेयर केबल, ठीक है ना। ट्विस्टेड पेयर केबल की बात करते हैं तो इसके अंदर ऐसे ट्विस्ट से बने रहते हैं आपके, ठीक है ना, ऐसे ट्विस्ट से बने रहते हैं। और ये ट्विस्टेड पेयर केबल जो है ना आपकी, इसको याद रखिएगा, इसको लैन केबल के रूप में यूज किया जाता है, लैन केबल, ठीक है ना, लैन केबल के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है लोकल एरिया नेटवर्क में। लॉन्ग डिस्टेंस में ये केबल अच्छी काम नहीं करती, क्योंकि यहाँ पे जहाँ जहाँ पे नोट होते हैं ना वहाँ वहाँ पे सिग्नल लॉस हो जाता है। फिर हम लोग लेके आए थे तीसरी केबल जिसका नाम है हमारे पास में कोएक्सियल केबल, ठीक है ना, कोएक्सियल केबल। अच्छा, कोएक्सियल केबल की अगर हम बात करते हैं तो कोएक्सियल केबल जो है ना आपकी, वो इस तरीके की एक केबल होती है। अंदर जो है ना, अंदर आ, उसके अंदर क्या है, ऐसे एल्यूमिनियम की जाली लगाई होती है। डिश टीवी का केबल देखा है क्या तुम लोगों ने अपने घर पे? हाँ, केबल देखी होगी टीवी वाली। वैसे आजकल टीवी की तरफ तो फटकते तो नहीं है, मुझे याद नहीं आ रहा लास्ट टाइम मैंने टीवी कब देखा था, ठीक है ना, ढंग से तो मैं भी शायद याद नहीं आ रहा होगा, क्योंकि टीवी आजकल चलाता ही कौन है भला। अंदर फिर प्लास्टिक होता है, फिर एक तांबे की तार होती है, बड़ी सिक्योर करके बनाते हैं, बहुत महंगी है, सिग्नल चोरी तो नहीं हो सकता है, लेकिन हाँ सिग्नल लॉस भी नहीं हो सकता, पर कॉस्ट बहुत आ जाती है इस करके। फिर आपके पास में आती है चौथी ओ एफ सी आती है, ऑप्टिकल फाइबर केबल जिसको आप लोग कहते हो, ठीक है ना, ऑप्टिकल फाइबर। ऑप्टिकल फाइबर को बनाया किसने था, फादर कौन थे ऑप्टिकल फाइबर के? हाँ, ऑप्टिकल फाइबर के फादर थे नरेंद्र कंपानी, ठीक है ना, इनका क्या नाम था, नरेंद्र कंपानी, ठीक है ना, Narendra Kapany, Narendra Kapany optical fibre के फादर थे, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा ऑप्टिकल फाइबर के फादर तो नरेंद्र कंपानी थे। इसमें सिग्नल ट्रैवल करता है किसकी फॉर्म में, लाइट की फॉर्म में। प्रिंसिपल क्या रहता है, प्रिंसिपल रहता है टी आई आर, ठीक है ना। टी आई आर का मतलब क्या होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, ठीक है ना, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन बोलते हैं इसको हम लोग। तो ये सिग्नल जो है ना इस तरीके से लाइट की फॉर्म में ट्रैवल करता है आपका, जिग जैग होके चलता रहता है आपका। ये सिग्नल है एक्चुअली आपका, क्योंकि लाइट की स्पीड होती है three into ten power eight metre per second. दुनिया में सबसे तेज यही चलती है, तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड। तो सिग्नल लॉस कोशिश करते हैं कि कम से कम हो और हाई स्पीड ट्रांसमिशन जो है ना वो होता रहे आपका। हम्म? अनुपमा बेस्ट सीरियल है। अरे वाह भाई साहब, सीरियल देखते हो आप लोग। हम्म? Sir function of optical fibre. लो भैया, हमने पूरी रात रामायण देखी थी, सुबह आके पूछा था सीता बाप किसका था। मैंने पूरी बात तो गा दी, अभी भी तुम ये पूछते रह गए कि ऑप्टिकल फाइबर। भाई साहब सिग्नल ट्रांसमिशन का काम होता है ऑप्टिकल फाइबर का। हाँ हाँ क्या ही तो बताएं यार। पैरेलल वायर केबल, इसमें भी सिग्नल ट्रांसफर होता था, सिग्नल चोरी हो जाता था। ट्विस्टेड पेयर में भी सिग्नल, इसमें भी सिग्नल, इसमें भी सिग्नल। आपकी और मेरी बात ट्रांसफर हो रही है, ठीक है ना। मैं तुम तक मेरी बात पहुंचा रहा हूं ना, तो ये मैं पहुंचा रहा हूं ऑप्टिकल फाइबर के थ्रू। मेरे कमरे में ऑप्टिकल फाइबर केबल लगी हुई है, ठीक है ना। मेरे पास पड़ी होगी ऑप्टिकल फाइबर, दिखाता हूँ, रुको एक मिनट है तो। ये रहा ऑप्टिकल फाइबर केबल, ठीक है ना। जियो कंपनी वाले लगा के गए थे, कुछ तार छोड़ गए मेरे पास में, कहा कि मास्टर जी खेल लेना आप इससे। मैंने कहा ठीक है खेल लेंगे। ये रहा ऑप्टिकल फाइबर केबल, ठीक है ना। अरे सर मतलब ऑप्टिकल फाइबर है, ठीक है ना। ये ऑप्टिकल फाइबर केबल मतलब ऐसे कैसे है, ये बहुत इसमें केबल है, कोई एक केबल नहीं है इसके अंदर, ये बंडल ऑफ केबल्स है, ठीक है ना। एक केबल बनी होती है कांच की, जर्मेनियम कांच की। ये तो शील्डेड है बाहर से, ठीक है ना, ये तो बाहर से शील्डेड है, हाथ से टूट जाती है, आसानी से टूट जाती है क्योंकि कांच की होती है डियर आपकी, ठीक है ना। एक इंसान का बाल होता है उतनी पतली केबल होती है, ठीक है ना। उसके अंदर से भी होलो सिलेंड्रिकल है, अंदर से केबल निक-, मतलब में अंदर से क्या निकलता है, लाइट के रूप में सिग्नल जाता है। ये तो काफ़ी मतलब, अ, प्रोटेक्टेड रहती है क्योंकि बाहर से कोई खींचा पट्टी करे तो टूट ना जाए, ठीक है ना। तो ये कुछ इस प्रकार की है आपकी यहाँ पे, हम्म? ठीक है ना। ये ऑप्टिकल फाइबर है आपका भैया, ठीक है ना। अच्छा ऑप्टिकल फाइबर का क्रॉस सेक्शन व्यू दिखा दें। लो भैया गूगल बाबा आजा, आ जाओ गूगल बाबा हमारे पास में। क्या बोला तुमने, O F C cross section, ये ओ एफ सी केबल लिखना पड़ेगा।
लो भैया इमेज पे आ जाओ, ठीक है ना। और ये रहे, ये देखो ऐसा रहता है ये ऑप्टिकल फाइबर, ठीक है ना। ये बाहर से केबल इतने मोटे मोटे करते हैं, यहाँ तक फाइनल कोर आती है, इस तरीके से इतना छोटा आता है आपका, ठीक है ना। तो ये एक ऑप्टिकल फाइबर का क्रॉस सेक्शन है, ये देख लीजिएगा क्रॉस सेक्शन। राजी हुए? ठीक है, चलो सर हुए राजी तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, सही है। सर लेयर बता दीजिएगा। हाँ बेटा केवीएस के पेपर में क्या केबल नहीं आएगी? हाँ केबल ही दिखा रहा हूँ तो केबल नहीं आएगी क्या? हाँ हम्म। सर ये सब केवीएस, ठीक है। चलो अगली बात मैं बता रहा था आप लोगों को क्या कि आ, वो केबल क्या, सॉरी आपने पूछा है मुझसे, लेयर पढ़ा दीजिएगा सर एक बार सातों लेयर। रवि जी ने पूछा था थोड़ी देर पहले, रवि क्लास में ही हो ना आप लोग? हाँ रवि अगर क्लास में है तो बताऊं मैं, बताना कमेंट करना। ओएसआई लेयर पूछा था मुझसे, ठीक है ना। सातों लेयर ब्रीफली बता रहा हूँ। पहली आ, नहीं सातवीं लेयर होती है एप्लीकेशन लेयर, ठीक है ना, एप्लीकेशन, ठीक है। छठवीं लेयर कौन सी होती है आपकी? छठवीं लेयर होती है आपकी प्रेजेंटेशन लेयर, ठीक है ना, छठवीं होती है आपकी प्रेजेंटेशन लेयर। और पांचवीं जो होती है ना आपकी, उसका नाम होता है आपका सेशन लेयर, सेशन लेयर। और चौथी लेयर जो होती है उसका नाम होता है आपका ट्रांसपोर्ट लेयर, ठीक है ना, ट्रांसपोर्ट लेयर है, ठीक है ना। और तीसरी लेयर जो होती है उसका नाम है आपका नेटवर्क लेयर, ठीक है। दूसरी होती है डेटा लिंक लेयर और पहली होती है फिजिकल लेयर, ठीक है ना। ये सात लेयर हैं आपके यहाँ पे, ठीक है ना, याद रखना। एप्लीकेशन लेयर के अंदर जो है ना एक यूजर अवेलेबल होता है, यूजर यानी कि हम और आप जो होते हैं वो यूजर अवेलेबल होता है इसके अंदर। इसको आप लोग क्लाइंट लेयर के नाम से भी जाना करते हो, इसी को आप लोग सर्वर लेयर के नाम से भी जाना करते हो। इसके अंदर आपका FTP file transfer protocol, SMTP simple mail transfer protocol, ठीक है ना, टेलनेट, ये सारे के सारे प्रोटोकॉल होते हैं। एचटीटीपी, ठीक है ना, और एचटीटीपीएस, एचटीटीपीएस, ये सारे प्रोटोकॉल जो है ना इसी के अंदर पाए जाते हैं आपके, ये प्रोटोकॉल इसी में ही है। प्रेजेंटेशन लेयर का काम होता है आपका यहाँ पे कि इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन करने का काम होता है, ठीक है ना, इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन करने का काम होता है, के साथ साथ ये कन्वर्जन करने का भी काम किया करती है। आप लोग एक एंड से दूसरे एंड तक जो डेटा भेजते हो तो उसको थोड़ा सा इंक्रिप्शन यानी कि लोक वोक लगा के, और इसके अलावा जो है ना उसको कन्वर्ट करके, ठीक है ना, किसी अलग भाषा में, जैसे मान लेते हैं बाइनरी कोडेड चाहिए हमें डेटा, तो बाइनरी का जो है ना कोडन कोडिंग करने का काम यहाँ पे होगा। ये जो लेयर होती है ये डायलॉग कंट्रोल होती है, ठीक है ना, डायलॉग कंट्रोल होती है लेयर आपकी, यानी कि सिंक्रोनाइजेशन का काम जो है ना ये करती है आपकी। एक एंड से दूसरे एंड पे आपने जब डेटा भेजा है ना, तो उस डेटा दूसरे एंड को वेरीफाई करती है कि आपने जो डेटा जहां भेजा है क्या वो यूजर अवेलेबल है कि नहीं है। एड्रेस को वेरीफाई करने का इसका सीधा सीधा काम होता है आपका, ठीक है। ट्रांसपोर्ट लेयर जो होती है इसको एंड टू एंड लेयर कहा करते हो आप लोग, एंड टू एंड, ठीक है, एंड टू एंड लेयर है। इसको एरर कंट्रोल के नाम से भी जाना करते हो टीयर, ठीक है ना, इसको एरर कंट्रोल भी कहा करते हो। इसके अंदर टीसीपी और यूडीपी प्रोटोकॉल होते हैं, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल, ठीक है। डेटा के पैकेट यही बनाती है, डेटा के सेगमेंट यही बनाती है, डेटा को पैकेट्स में तोड़ देती है, छोटे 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 कई सारे पैकेट्स बना देगी। नेटवर्क का काम होता है डेटा पैकेट्स पे एड्रेसिंग करना, ठीक है ना, डेटा पैकेट पे एड्रेसिंग करना और के अलावा डेटा पैकेट को पाथ दिखाना, रास्ता दिखाना कि वो छोटे छोटे टुकड़े बन गए हैं, वो कहां से होके जाएंगे, प्रोटोकॉल लगा के भेजा जाएगा। इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है ना यहाँ पे आपका काम करता है प्रॉपर। तो इसके अलावा डेटा लिंक लेयर में आपका फ्रेम बन जाते हैं, ठीक है ना, डेटा लिंक लेयर में डेटा का फ्रेम बनता है और यहां पे डेटा में कोई अगर एरर है तो एरर को डिटेक्ट किया जाएगा और एरर को करेक्ट भी किया जाएगा, ठीक है ना। मतलब फॉर एरर डिटेक्शन और एरर करेक्शन, गलती को ढूंढा जाएगा और गलती को ठीक भी किया जाएगा, ये दोनों काम जो है ना यहाँ पे होता है आपका। और फिजिकल लेयर की बात करते हैं आप लोग यहाँ पे, तो फिजिकल लेयर क्या करती है, ये आपका मोड ऑफ कम्युनिकेशन में हेल्प करती है। Mode of communication, mode of communication का मतलब ये है कि आप लोग बातचीत करवाते हैं, एक एंड से दूसरे एंड तक कनेक्ट करवाती है, चाहे वो सिंप्लेक्स हो, चाहे फुल डुप्लेक्स हो, चाहे हाफ डुप्लेक्स हो एक प्रकार का। तो ये mode of communication physical layer के अंदर चलता है आपका ये, ठीक है। तो ये थी सातों लेयर का ब्रीफ आपका, ठीक है ना। वैसे मैंने बहुत सारे लेक्चर इस पे ले रखे हैं, आप देख सकते हो, पर ब्रीफ फिर भी पूछा है तो मैंने बता दिया आपको। एनआईसी का फुल फॉर्म क्या है बताइए आप सारे मुझे, ठीक है ना। एनआईसी का फुल फॉर्म क्या है बताओ सारे। एनआईसी, एनआईसी का फुल फॉर्म क्या है? एनआईसी का फुल फॉर्म क्या है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ कर देना, ये तो काम कर ही सकते हैं आप लोग। एनआईसी का फुल फॉर्म होता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, ठीक है ना, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। वाईफाई का फुल फॉर्म क्या होता है ये तो खैर आप लोग सभी जानते होंगे, पक्की बात है, कोई गलत नहीं करेगा ही नहीं। वाईफाई का फुल फॉर्म वाईफाई का फुल फॉर्म क्या होगा बताओ? वाईफाई का फुल फॉर्म जी, वाईफाई का फुल फॉर्म है वायरलेस फिडेलिटी, ठीक है ना। अच्छा, ये वाईफाई किसके ड्यूरिंग आता है, किसके अंतर्गत आता है आपका ये वाईफाई? तो वाईफाई आता है आपका पैन के अंतर्गत, ठीक है ना। पैन, पैन का मतलब क्या होता है? पैन का मतलब है P E R S O N A L, personal area network आता है, ठीक है ना। पर्सनल एरिया नेटवर्क के अंदर ये आता है, ठीक है। अच्छा, पैन जो है ना आपका, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि, अ, वाईफाई, अ, पैन जो है ना, इसके अंदर आपका हॉटस्पॉट है एक तो, ठीक है ना। एग्जाम्पल से समझ जाओगे जल्दी। हॉटस्पॉट हुआ, या इसका मतलब आपका वाईफाई हो गया, ठीक है ना, या आप लोग कह सकते हो इसका अंदर डब्ल्यू लैन आता है, वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क आता है। ये सारे के सारे पार्ट जो है ना ये पेन के ही हैं। एग्जाम्पल मतलब 10 मीटर तक जो है ना ये काम करता है। ब्लूटूथ भी इसका एग्जाम्पल है सच्ची, ठीक है ना, ब्लूटूथ भी इसके एग्जाम्पल में आता है आपका। 10 मीटर तक ये बेस्ट काम करता है। एक पर्सनल एरिया के लिए जो है ना ये बहुत बेस्ट होता है, बेस्ट सूटेबल होता है पर्सनल एरिया के लिए, ठीक है। तो इसको आप लोग जाना करते हैं। पेन छोटा है या लैन छोटा है सर जी? पेन सबसे छोटा होता है बच्चा, ठीक है ना। लैन जो होता है ना, लैन यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क, ये आपका 2 किलोमीटर के अराउंड होता है। उसके बाद में कैन होता है, कैंपस एरिया नेटवर्क, ये 5 किलोमीटर तक के अराउंड होता है आपका, ठीक है ना। उसके बाद में मैन होता है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ये 50 किलोमीटर का होता है आपका, ठीक है। इसको आप सिटी नेटवर्क के नाम से भी जाना करते हैं डियर, ठीक है ना। तो ये कुछ ऐसे ऐसे इनकी रेंज रहती है आपकी, ठीक है ना। पेन, जिगबी, ब्लूटूथ, सही बात है, ठीक है। चलो समझ में आ रहा है ना आप लोगों को? हम्म, कंटेंट अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है क्या आप लोगों को? देखो भैया अपने पास में कंटेंट तो है अच्छा, पढ़ा अच्छा सकते हैं, टीचिंग स्किल भी अपने पास बहुत अच्छी है, बाकी तो अब कहाँ से कुछ लाएँ कि हम, हम्म? ठीक है कुमार पाल, अपने पास यही चीज़ अच्छी है, ठीक है। चलिए सर आगे बढ़े। अगला सवाल क्या है कि what do we call the process of transferring a mobile station from one base station to another, ठीक है ना। कोई बात नहीं बेटा, हम्म?
इसका ठीक आंसर क्या है बताओ? एक मोबाइल स्टेशन को एक बेस स्टेशन से दूसरे में ट्रांसफर करने की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहा करते हैं? जी, इस सवाल को ठीक आंसर कहोगे आप लोग, हैंड ऑफ टेक्निक होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो दो, एक हैंड, हैंड ऑफ कहिए, हैंड ओवर भी कह सकते हो इसको आप लोग, ठीक है ना। हैंड ओवर टेक्निक के नाम से भी इसको जाना करते हो आप लोग। हैंड ओवर टेक्निक का मतलब होता है आप लोगों का, देखो दो चीजें आती है इसके अंदर हैंड ओवर में। एक आपके पास में आता है सॉफ्ट हैंड ओवर आता है, ठीक है ना, सॉफ्ट हैंड ओवर आता है, सॉफ्ट हैंड ओवर एक तो आता है सॉफ्ट हैंडओवर आता है, ठीक है ना, और एक आपके इसके अंदर आता है जिसको आप लोग कहा करते हो क्या, हार्ड हैंडओवर आता है, ठीक है ना, हार्ड हैंडओवर। एक आता है सॉफ्ट हैंडओवर आता है, एक आता है हार्ड हैंडओवर आता है, ये दोनों है इसके आपके, ठीक है ना। तो इसको हम लोग देखा करेंगे तो क्या है इसका मतलब आपका, आ, आपके पास में जो मोबाइल के क्लस्टर होते हैं, ध्यान से समझना इसको, ठीक है ना, आपके पास में मोबाइल के क्लस्टर होते हैं, हेक्सागन टाइप के होते हैं, ऐसे ऐसे, ठीक है ना, इस तरीके से मोबाइल क्लस्टर होते हैं आपके, ठीक है ना, हेक्सागन गनल होते हैं ये, ठीक है ना, और ठीक है ना, ये ऐसे ऐसे हेक्सागोनल होते हैं आपके, ठीक है, ये ऐसे ऐसे, ठीक है ना, हेक्सागोनल होते हैं ये, ठीक है, ये ऐसे इनके अंदर टावर्स लगे होते हैं, इनके अंदर टावर लगे होते हैं। अब मान लेते हैं ये हर जगह ये टावर लगे हुए हैं, ठीक है आपका। अब आप एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पे जा रहे हैं, ठीक है ना, और आप सपोज करो कॉल पे बात करते करते ही जा रहे हो, ठीक है, तो हो क्या रहा है कि आप एक जगह से दूसरी जगह पे जब कॉल पे बात करते करते जा रहे हो, एक केस होगा कि आपका यहाँ से एक राज्य ये था, मान लेते हैं एक हरियाणा राज्य ये था, ठीक है ना, और ये राजस्थान राज्य है, ठीक है ना, दोनों की बॉर्डर टच होती है, तो आप ऐसे यहाँ से इधर जा रहे थे, हरियाणा से जैसे राजस्थान में गए आप लोग ना, तो आपका फोन कट गया, फिर दोबारा आपको कॉल करना पड़ेगा, ये आपका रह गया हार्ड हैंडओवर, ठीक है। लेकिन आप यहाँ से यहाँ जब जाएँगे तो आपका फोन कटा ही नहीं, तो इसको आप सॉफ्ट हैंडओवर कहोगे, ठीक है। तो एक जगह एक डेटा दूसरी जगह ट्रांसफर जब किया जाता तो ये होती तो टेक्निक हैंडओवर की है, पर हार्ड और सॉफ्ट क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया है किस तरीके से काम करता है। Which among the following is the cheapest type of internet connection? इनमें सबसे सस्ता वाला इंटरनेट कनेक्शन जो है ना वो कौन सा है आपका? इनमें सबसे सस्ता इंटरनेट कनेक्शन जो है ना वो कौन सा है बताइएगा। इनमें सबसे सस्ता।
डायल अप होता है, आईएसडीएन होता है, इंटरनेट सर्विसेज डिजिटल नेटवर्क बोलते हैं इसको, internet services digital network, DSL digital subscriber line. कौन सा सबसे सस्ता है? तो आईएसडीएन नेटवर्क तो महंगे ही हैं, डीएसएल डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन ये भी महंगे ही हैं, लेकिन डायल अप सबसे सस्ता होता है आपका, ठीक है ना। जो आपके पास में वैन टेक्नोलॉजी होती है ना, वैन, वैन का मतलब क्या हुआ आपका? वैन का मतलब हुआ वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है ना, वाइड एरिया नेटवर्क। तो ये वाइड एरिया नेटवर्क जो है ना आपका, ये इसी के अंतर्गत ही आता है, सबसे सस्ता है ये। कम्युनिकेशन बिटवीन टू स्टेट और टू कंट्रीज, दो देश या दो राज्यों के बीच में बातचीत करना होता है तो हमें वैन की ही जरूरत पड़ती है। वायरलेस लोकल, सॉरी आपका वाइड एरिया नेटवर्क के नाम से इसको जानते हो आप लोग। Uh, control all the main slide control task for your presentation. PowerPoint presentation के अंदर आप लोग अगर पूरी की पूरी स्लाइड के सारे सिस्टम कंट्रोल करना चाहते हो तो किसके थ्रू कर पाओगे? Task pane, task bar, control panel या इनमें से कोई नहीं? किससे कंट्रोल करते हो आप लोग? स्लाइड के सारे सारे कंट्रोल जो है ना वो किसके थ्रू होते हैं? किसी ने दिया है सी ऑप्शन, किसी ने दिया है ए ऑप्शन और किसी ने दिया है बी ऑप्शन, यानी कि टास्क बार। हम्म जी, इस क्वेश्चन का जो ठीक आंसर है ना बेटा वो आपका टास्क पैन है, ध्यान रखना। कंट्रोल पैनल क्यों नहीं है पहले तो मैं बताता हूँ। कंट्रोल पैनल से कंप्यूटर के प्रोग्राम कंट्रोल होते हैं, ठीक है ना, कंप्यूटर के प्रोग्राम, ठीक है ना, कंप्यूटर के प्रोग्राम कंट्रोल होते हैं, ठीक है ना, कंट्रोल होते हैं, ठीक है ना। कंप्यूटर के प्रोग्राम जो है ना वो कंट्रोल होते हैं कंट्रोल पैनल से। तो कंप्यूटर के अंदर बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं, जैसे मान लेते हैं कि मैंने कोई सॉफ्टवेयर डाल रखा है और उस सॉफ्टवेयर को अगर मैं अनइंस्टॉल करना चाहता हूं तो मैं यहाँ पे कंट्रोल पैनल में जाऊंगा, या कंप्यूटर के अंदर कोई और प्रोग्राम है, नेटवर्क की सेटिंग है, पेरिफेरल डिवाइस है, उन सभी की अगर मैं कंट्रोल करना चाहता हूँ तो वो मेरा आंसर रहेगा कंट्रोल पैनल। अच्छा, टास्क बार क्या होती है? यहाँ पे आपको कंप्यूटर में रनिंग विंडो दिखाएगी, ठीक है ना, कंप्यूटर, कंप्यूटर में रनिंग प्रोग्राम, ठीक है ना, कंप्यूटर में रनिंग प्रोग्राम, जो भी प्रोग्राम कंप्यूटर में रनिंग चल रहे हैं, रनिंग प्रोग्राम या रनिंग विंडो जो है ना आपकी रनिंग विंडो, रनिंग विंडो इस जगह पे आपको शो होगी। आपने देखा होगा ना टास्क बार के अंदर नीचे आपकी एक टास्क बार पट्टी सी होती है, उसके अंदर खुले होते हैं, जैसे मान लो एम एस वर्ड खुल रखा है तो एक आइकन बन जाएगा, पावर पॉइंट का अलग, या इन सब के ऐसे ऐसे अलग अलग आइकन बने होते हैं ना, दैट इज टास्क बार। और टास्क बार याद रखना एक सॉफ्टवेयर का पार्ट है, ठीक है ना, इसको आप लोग कहा करते हो सिस्टम सॉफ्टवेयर का एक पार्ट है ये, सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंदर आता है ये, ठीक है ना, सिस्टम सॉफ्टवेयर। और ये सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंदर आता है, सिस्टम, सिस्टम सपोर्ट सॉफ्टवेयर में आता है ये, ठीक है ना, सिस्टम सपोर्ट में आता है। और सिस्टम सपोर्ट में आता है ये यूटिलिटी का पार्ट है, ठीक है ना, यूटिलिटी, अ, L I T Y, utility, ठीक है ना। यूटिलिटी का एग्जाम्पल है एक्चुअली ये टास्क बार, ठीक है। तो ये बात भी आप लोगों को यहाँ से याद कर लेना है डियर, ठीक है ना। हाँ, टास्क बार में जो वॉच वाली बात कर रहे हो ना बेटा आप लोग, उसको बोला करते हैं। टास्क बार में सिस्टम ट्रे होती है, ठीक है ना, उसका नाम है आपका सिस्टम ट्रे, ठीक है ना, सिस्टम ट्रे। इस सिस्टम ट्रे के अंदर आप लोगों को दिखाई देता है क्या, टाइम दिखाई देता है, टाइम के अलावा डेट भी रहती है इसके अंदर। इसके अंदर आपके कंप्यूटर में कौन सा नेटवर्क अवेलेबल है वो भी दिखाई देता है। साउंड जो है ना आपके कंप्यूटर में कितना परसेंटेज है उस ऑप्शन पे रहते हो। लैंग्वेज आपके कंप्यूटर में क्या है उसके ऊपर बात करते हो, ठीक है ना। इसके अलावा time, date, network, sound, language और पेरिफेरल डिवाइस जो होते हैं आपके, कोई वो कनेक्टेड, कोई ब्लूटूथ अगर आप लोगों के कंप्यूटर में कनेक्टेड है तो आपके लिए ये सारे ऑप्शंस आपको सिस्टम ट्रे के अंदर जो है ना वो दिखाई देते हैं डियर, ठीक है ना, ठीक है। हाँ, लैपटॉप का बैटरी परसेंटेज वगैरह कुछ ऐसा रहता है आपका, ठीक है ना। और टास्क पेन जो है ना आप कंट्रोल करते हो, मेन स्लाइड के जो फीचर रहते हैं वो सारे सारे टास्क पेन के अंदर ही कंट्रोल करते हो आप लोग। चलिए सर और आगे चलते हैं अब हम लोग। अगला क्वेश्चन आपका क्या है, which of the following can not be toggled from view to slide को नहीं कर सकते टोगल आप लोग, ठीक है। अगला है कि which of the following pane is not available in task pane. Task pane में क्या नहीं होता ये बताओ। टास्क पेन में इनमें से क्या चीज अवेलेबल नहीं होती? टास्क पेन में इनमें से क्या चीज अवेलेबल नहीं है? टास्क पेन में एक चीज अवेलेबल नहीं है, वो है क्लिप आर्ट, ठीक है ना, ये नहीं है। गेटिंग स्टार्टेड रहता है, वर्ड आर्ट भी है, लेकिन सर्च रिजल्ट भी है, पर क्लिप आर्ट नहीं है। छोटी सी क्लिप्स जो होती है ना आपकी, वो नहीं अवेलेबल। कोई किसी का फोटो हो गया, कोई इमेज होगी, टेम्परेरी इमेज होगी, वो चीज़ इसमें अवेलेबल नहीं होती है। ये देखिएगा, इसको क्लिप आर्ट बोलते हैं। ये क्लिप है आपका, क्लिप आर्ट आपकी ऑप्शन इंसर्ट में जाके दिखता है आपको अलग से, ठीक है ना। कोई छोटा सा ऐसे कोई इमेज होगा, ऐसे क्लिप आर्ट और बहुत सारी खुल सकती है। किसी का फोटो हो गया, कंप्यूटर का फोटो हो गया, पतंग हो गई, मेमोरी हो गई, डिस्क हो गई, जो भी है, इनको आप क्लिप आर्ट बोलते हो। और इसी में ही आप लोगों को दिख रहा होगा, ठीक है ना, ये ये वाला जो है ना, ये टास्क बार है, ये टास्क बार है जिसके अंदर देखो ये बहुत सारे प्रोग्राम्स जो है ना आपके ऐसे ओपन किए हुए हैं। Which of the following is not available in task pane? Task pane में इनमें से क्या अवेलेबल नहीं है? टास्क पेन अगर खोलते हो आप लोग तो इनमें से क्वेश्चन तो वही है, ऑप्शन बदल गए अब आपके, ठीक है ना। क्वेश्चन तो अभी भी वही है, बस ऑप्शन बदल गए आपके। टास्क पेन में इनमें से कौन सा पार्ट अवेलेबल नहीं है बताओ।
हम्म, इसमें से मास्टर स्लाइड अवेलेबल नहीं है। जब आप पावर पॉइंट ओपन करते हो तो पावर पॉइंट के अंदर, ठीक है ना, पावर पॉइंट में, पावर पॉइंट में आप लोग एक ऑप्शन में जाओगे जिसका नाम क्या है, व्यू ऑप्शन है, ठीक है ना। और व्यू के अंदर आप लोग जाओगे मास्टर व्यू, ठीक है, <clears throat> मास्टर व्यू। और मास्टर व्यू के अंदर आप लोगों को जो है ना तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। <clears throat> एक तो दिखाई देता है आपको क्या, स्लाइड मास्टर, ठीक है ना, एक तो आपका रहता है स्लाइड मास्टर, एक आपका रहता है <clears throat> जिसको कहा करते हो आप लोग क्या, हैंडआउट मास्टर के नाम से जाना करते हो, ठीक है ना, हैंडआउट मास्टर के नाम से जानते हो आप लोग एक ही, और एक आपका रहता है जिसको आप लोग कहते हो नोट्स मास्टर, ठीक है ना, नोट्स मास्टर, नोट्स मास्टर, ठीक है ना। तो ये तीन ऑप्शन आपके आगे रहते हैं यहाँ पे, ठीक है। और अब इन तीन ऑप्शंस की अगर आप बात कर रहे हो आप लोग, तो इन तीनों का काम क्या है, यहाँ इसका काम होता है कि पावर पॉइंट की किसी भी सभी के सभी स्लाइड पे अगर आप एक जैसा फॉन्ट रखना चाहते हो, एक जैसा लोगो लगाना चाहते हो, तो जस्ट लाइक ये Testbook SuperCoaching का मैंने लोगो लगा रखा है, तो जितनी भी स्लाइड है सब पे ये इक्वली कॉमन ही लोगो चले, कॉमन सब कुछ एक जैसा सब कुछ चलता रहे, उसके लिए आप लोग क्या यूज करते हो, स्लाइड मास्टर यूज करते हो। पावर पॉइंट की पहली स्लाइड को स्लाइड मास्टर कहते हैं, ठीक है। ये बात भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्या कि पावर पॉइंट, पावर पॉइंट की पहली स्लाइड की पहली स्लाइड, ठीक है ना, पावर पॉइंट की जो पहली स्लाइड है, पहली स्लाइड को मास्टर स्लाइड कहा करते हो आप लोग, ठीक है, मास्टर स्लाइड। पावर पॉइंट की पहली स्लाइड को आप लोग क्या कहते हो, <laughs> मास्टर स्लाइड के नाम से जानते हो आप लोग। और हैंडआउट मास्टर की बात अगर करें अगर हम लोग, तो हैंडआउट मास्टर का मतलब ये हुआ आपका यहाँ पे क्या कि यहाँ पे पावर पॉइंट में हेडर और फुटर ऐड कर सकते हो आप लोग, ठीक है ना। पावर पॉइंट में हेडर और फुटर, ठीक है ना, पावर पॉइंट में हम लोग क्या ऐड कर सकते हैं, हेडर और फुटर, ठीक है ना, हेडर और फुटर ऐड कर सकते हैं हम लोग पावर पॉइंट के अंदर। नोट्स तो खैर पता ही है आपको हर स्लाइड में नोट्स ऐड करने के लिए। A new presentation can be created from, एक नई प्रेजेंटेशन बनाई जा सकती है, कहां से बनाई जा सकती है, ब्लैंक प्रेजेंटेशन से, पहले से बनी पड़ी है वहां से, डिजाइन से, या सभी तरीकों से ही। <clears throat> न्यू प्रेजेंटेशन कहां से बनाई जा सकती है? जी, न्यू प्रेजेंटेशन बनाई जा सकती है इन सभी तरीकों से। एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन से तैयार कर सकते हो, पहले से बनी पड़ी है वहां से भी ले सकते हो, और डिजाइन टेम्पलेट से भी। वैसे न्यू प्रेजेंटेशन का जो शॉर्टकट होगा वो क्या होगा बता सकते हो आप लोग, ठीक है ना। अगर न्यू प्रेजेंटेशन की आप बात कर रहे हो तो इसका शॉर्टकट क्या होगा, तो न्यू प्रेजेंटेशन का शॉर्टकट होगा आपके आगे कंट्रोल प्लस में एन, ठीक है ना, कंट्रोल प्लस में एन जो है ना ये न्यू प्रेजेंटेशन का है। और न्यू स्लाइड का क्या होगा, न्यू स्लाइड का, ठीक है ना, न्यू स्लाइड का होता है आपका कंट्रोल प्लस में एम, ठीक है ना, कंट्रोल प्लस में एम, ठीक है ना, कंट्रोल प्लस में एन, कंट्रोल प्लस में एम, दोनों पता होना चाहिए आपको। ये तो छोड़िएगा। Which of the following statement is false, कौन सी स्टेटमेंट इनमें से गलत है, ठीक है ना, गलत स्टेटमेंट पूछा इनमें से। अगर आप चूज करते हो एक स्लाइड पहले से जो बनी हुई है layout, you can change the positioning, मतलब कहने का मतलब है अगर आपने एक पहले से एक स्लाइड जो है ना बना रखी है, टेम्पलेट ले लिया और आप उसके अंदर ना कोई भी चीज चेंज कर सकते हो, हाँ चेंज कर सकते हैं, कोई मना ही नहीं है, ठीक है ना, मतलब टेम्पलेट में एडिटिंग की जा सकती है, कोई खास बड़ी बात नहीं है, ऐसा ही होता है एक्चुअली। अगर आप लोग एक पहले से स्लाइड लेते हो उसमें आप बदल या कुछ डिलीट सकते ही नहीं हो, यही गलत है, ठीक है ना, यही गलत है, ठीक है ना, यही गलत है, देख लीजिएगा ये रहा। क्यों गलत है ये आपको पता ही है, अभी मैंने जब ये सवाल पढ़ के इसको ठीक कह दिया तो इसको मैं गलत ही कहूँगा ना अपने आप ही। टेम्पलेट का मतलब है जो पहले से ही डिजाइन हो, यानी, यानी कि प्री मेड स्लाइड लेआउट, पहले से ही सब कुछ डिजाइन कर रखा है मैंने उसके अंदर और बस उसके अंदर मैं एडिट करना चाहूँ तो कर सकता हूँ, मतलब you can change the positioning, उसके अंदर कोई पोजीशन चेंज करनी है, मान लो कलर आपने पहले ग्रीन लगा रखा था, मुझे ग्रीन पसंद नहीं आया, मुझे येलो लगाना है, तो मतलब ये चीजें चेंजेस जो करना चाहता हूँ तो मैं ऐसा कर सकता हूँ, कहने का सेंस ये हुआ, ठीक है। बट अगर आप लोग जो है ना चेंज करके डिलीट कर ही नहीं सकते तो खैर ये स्टेटमेंट ही गलत हो गया आपका। ये होते हैं स्लाइड लेआउट, इनको बोलते हैं लेआउट। एग्जाम के लिए लेआउट बहुत जरूरी है। सीधे सीधे पूछे जाते हैं कि इनमें से ये क्वेश्चन पूछा गया है ऐसा बाकायदा पेपर में कि कौन सा लेआउट नहीं होता है, होता है वो पता रहना चाहिए आप लोगों को, क्या क्या नाम है इनके, ध्यान रखना। और एक सवाल और है, बाय डिफॉल्ट लेआउट कौन सा आता है, मेरा सवाल है तुमसे बताना कि आपके पावर पॉइंट में बाय डिफॉल्ट लेआउट कौन सा होता है, बाय डिफॉल्ट लेआउट कौन सा होता है पावर पॉइंट में बताना, आपके पावर पॉइंट में बाय डिफॉल्ट लेआउट कौन सा होता है। प्लेस होल्डर होता है, लैंडस्केप होता है, टाइटल स्लाइड एक बच्चे ने कहा है वो सही है। देखो यार ये सिलेक्ट हो रखा है पहले ये रहा, ठीक है ना। प्लेस होल्डर तो जहां पे टेक्स्ट लिखा जाता है उसको बोला करते हैं। बाय डिफॉल्ट लेआउट का नाम है टाइटल स्लाइड। ये एक लेआउट होता है टाइटल एंड कंटेंट, एक लेआउट होता है सेक्शन हेडर, एक लेआउट का नाम है टू कंटेंट, एक लेआउट होता है कंपैरिजन, एक लेआउट होता है टाइटल ओनली, एक लेआउट होता है ब्लैंक, एकदम खाली आएगी, एक होता है कंटेंट विद कैप्शन, एक होता है पिक्चर विद कैप्शन। ये लेआउट रहते हैं आपके, ध्यान रखना ये लेआउट के नाम है आपके। और पेपर में इनके अलावा कोई ऑप्शन आपको देखने को मिले तो आप कह सकते हो कि ये ऑप्शन नहीं है, ये सारे लेआउट के नाम है, याद रखना, ठीक है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के यहाँ से यहाँ पे।
हाँ जनरली कॉमन ही आता है, 2007 का हो या सब में कोई भी हो, कोई भी वर्जन हो, सब में टाइटल लेआउट ही रहता है बाय डिफॉल्ट। सात के ही आते हैं जनरली तो खैर पेपर में तो सवाल, लेकिन बाकी कोई भी हो आजकल सब में कॉमन है, टाइटल स्लाइड ही खुलती है सबके अंदर। मैं 2019 खोल के दिखा दूं, आप मेरे पास 2019 ही है, उसमें भी टाइटल ही है, कोई भी हो सब में टाइटल ही चल रहा है आगे, ठीक है, टाइटल स्लाइड लेआउट है ये। अगला है कि what let you create new presentation by selecting readymade font colour and graphic effect. Readymade font रंग और ग्राफिक प्रभावों का चयन करके आप नई प्रस्तुति बना सकते हैं, किसके माध्यम से? प्रेजेंटेशन टेम्पलेट से, मास्टर स्लाइड से, डिजाइन टेम्पलेट से या एनिमेशन स्कीमा से? ये तो एकदम सवाल इजी है, एकदम बढ़िया सवाल है, इसको आप लोग बताइए इसका ठीक आंसर क्या होगा। आप डिजाइन विजाइन की बात कर रहे हो तो ये कहाँ से आपका रहेगा? <clears throat> जी, इसका ठीक आंसर रहेगा डिजाइन टेम्पलेट, ठीक है ना, डिजाइन टेम्पलेट इसका ठीक आंसर रहेगा, क्योंकि देखो आप लोगों को रेडीमेड फॉन्ट कलर की बात करते हैं, ये देखो ये डिजाइन टेम्पलेट है, मतलब यूँ समझो डिजाइन टेम्पलेट के अंदर आप लोगों को एक चीज दिखाई देती है और वो है आपकी क्या, थीम्स है, ठीक है ना। ध्यान से देखो इसमें कहीं थीम लिखा होगा, ये रहा कॉर्नर में, ये रहा थीम्स, ठीक है ना, थीम। जैसे आप लोग डिजाइन टेम्पलेट में जाके थीम पे क्लिक करते हैं ना, तो थीम आपके पास ही में ये देखो आ गई, खाली प्लेन लेना है, ठीक है ना, तो ऐसा ले लीजिएगा। इस तरीके से कोई आपका डिजाइन हो, इस तरीके का हो, बैकग्राउंड में ऐसे फूल फाल पत्ते हों, कोई इस येलो हो, ऐसा कलर हो, ऐसा कलर हो, ऐसे इसको स्क्रॉल करके बहुत सारे थीम निकाले जा सकते हैं, ठीक है ना। ब्राउज फॉर थीम है, आप ब्राउज कर सकते हो, सर्च कर सकते हो, पहले से आपकी सेव है उसको भी लेके आ सकते हो, कहीं ना कहीं जो सेव है आपकी उसको सेव कर सकते हो, मतलब आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस है। कस्टम भी आप लोग डिजाइन कर सकते हो यहाँ पे। तो ये थीम है, theme and background actually same ही है ना, एक प्रकार से सेम ही है, ठीक है ना, एक प्रकार से सेम ही है। बैकग्राउंड में जस्ट बैकग्राउंड ही चेंज होता है, थीम में ये होता है कि उसके फॉन्ट साइज भी बदल जाते हैं, उसी लेवल के हो जाते हैं, ठीक है ना। अदरवाइज तो दोनों में थोड़ा सा वर्ड में फर्क है, अगर एग्जैक्ट फर्क देखते हो तो वो ये है, बैकग्राउंड में जस्ट बैकग्राउंड चेंज होगा, फॉन्ट पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। थीम में बैकग्राउंड तो बदलेगा ही बदलेगा, फॉन्ट है वो भी बदल जाएँगे, फॉन्ट की पोजीशन भी बदल जाएगी कि कहाँ पे फॉन्ट पड़ा था। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे ये ए ए यहाँ पे है तो तुम्हें दिख रहा होगा इस वाले थीम में सिलेक्ट करोगे तो ये ऐसा हो जाएगा, इस वाले सिलेक्ट करोगे थोड़ा ऐसा बड़ा हो जाएगा। बैकग्राउंड में तो बैकग्राउंड येलो कर दोगे तो येलो होगा, फॉन्ट तो वहीं पड़ा रहेगा आपका, ठीक है ना, ठीक है। चलो जी, अगला है कि which command will you use in PowerPoint if you need to change the colour of different object without changing content. अगर आप लोगों को वस्तुओं का रंग बदलने की आवश्यकता है और पावर पॉइंट में किस कमांड का यूज करोगे आप लोग? वस्तुओं का रंग बदलने की अगर आपकी इच्छा है तो आप पावर पॉइंट में जो है ना किस कमांड का प्रयोग करोगे बताओ।
कलर चेंज करना चाहते हो जस्ट आप लोग, आपके पास में चॉइस है दो, एक आपके पास में डिजाइन टेम्पलेट की है, चार चॉइस है, एक कलर स्कीमा की है, एक फॉन्ट कलर की है और एक आपके पास में ऑब्जेक्ट कलर की है। अब देखो यहाँ पे आपके अगर सबसे बड़ा कंफ्यूजन क्या है, डिजाइन टेम्पलेट तो खैर आप कहोगे ही नहीं, ठीक है ना, ये तो आपके पास में कोई चॉइस बनती भी नहीं है। ऑब्जेक्ट कलर की कोई चॉइस है भी नहीं। कंफ्यूजन सबसे बड़ा जो है ना वो इन दोनों का है, बता देता हूं मैं कि कलर स्कीमा और फॉन्ट कलर का ही कंफ्यूजन है सबसे बड़ा। फॉन्ट कलर में तो केवल फॉन्ट बदला जाएगा, लेकिन इन्होंने कहा है कि विभिन्न वस्तुओं का अलग अलग ऑब्जेक्ट का, कई कई चीजों का बदलना है, तो आप कलर स्कीम जो है ना यहाँ पे यूज करोगे, याद रखना कलर स्कीम अप्लाई करोगे और उसमें आप लोग अलग अलग चीजों का जो है ना कलर बदलोगे। इस तरीके से आप कलर पे क्लिक करोगे तो आपके पास में डिफरेंट डिफरेंट कलर जो है ना वो निकल के आ जाएंगे, उनके अकॉर्डिंग आप लोग चेंज कर सकते हो, कलर्स को चेंज कर सकते हो। ये कलर थीम होती है। अगला है कि what PowerPoint feature will you use to apply motion effect to different object of a slide. Motion effect जो है ना वो किस में रहता है आपका बताना, मोशन इफेक्ट के बारे में बताना है आपको। स्लाइड ट्रांजिशन है, स्लाइड डिजाइन है, एनिमेशन ऑब्जेक्ट है या एनिमेशन स्कीम है। जी इस सवाल का ठीक आंसर एनिमेशन स्कीम होती है, याद रखना आप लोग, ठीक है ना। आपके एनिमेशन स्कीम के अंदर ये चार पांच इफेक्ट होते हैं। एक आपका इफेक्ट होता है एंट्री इफेक्ट होता है, ठीक है ना, एक होता है आपका एंट्री इफेक्ट, आपके स्लाइड के अंदर बाहर से कुछ ऑब्जेक्ट आपकी स्लाइड के अंदर आएगा तो एंट्री इफेक्ट हो गया। स्लाइड के आ, से बाहर कुछ निकल जाएगा वो होता है आपका क्या, एग्जिट इफेक्ट के नाम से जाना करता है, उसको आप एग्जिट इफेक्ट कहते हो। एक होता है आपका मोशन इफेक्ट, ठीक है, मोशन इफेक्ट। मोशन इफेक्ट के अंदर क्या होता है आपका, कोई ऑब्जेक्ट आपकी पूरी स्लाइड में ही घूमता रहेगा, चक्कर काटता रहेगा, उसको आप मोशन कहते हो। एक होता है आपके पास में यहाँ पे एम्फेसिस इफेक्ट, ठीक है ना। एम्फेसिस इफेक्ट का मतलब ये है कि कोई ऑब्जेक्ट है आपका वो एक ही जगह पे कहीं रोटेट करता रहेगा, घूमता रहेगा, ठीक है ना, वो एम्फेसिस है। और एक आपका होता है कस्टम इफेक्ट होता है, ठीक है ना, कस्टम इफेक्ट। कस्टम इफेक्ट का मतलब आपका ये है कि आप अपनी मर्जी से कोई भी उसके अंदर जो है ना वो चेंजेस ला सकते हो, वो आपका कस्टम इफेक्ट का पार्ट बनेगा आपका, ये याद रखिएगा। तो एनिमेशन का मतलब होता है जो इफेक्ट स्लाइड पे लगे, जो इफेक्ट स्लाइड पर लगे, जो इफेक्ट स्लाइड पर लगे, ठीक है ना, स्लाइड पर लगे, उसको आप लोग कहते हो एनिमेशन। लेकिन ट्रांजिशन का मतलब क्या होता है, जो इफेक्ट अरे माफ करना, उल्टा लिख दिया मैंने। ये ट्रांजिशन होता है जो इफेक्ट स्लाइड पे लगे, और एनिमेशन होता है जो इफेक्ट ऑब्जेक्ट पर लगे, ऑब्जेक्ट पर लगे। ट्रांजिशन होता है आपका जो इफेक्ट स्लाइड पर लगता है वो ट्रांजिशन होता है। एनिमेशन जो इफेक्ट ऑब्जेक्ट पे, मतलब स्लाइड के अंदर ये, ये कुछ लिखा हुआ है इसके ऊपर लगता है तो एनिमेशन होता है। स्लाइड पर्दे की तरह खुलती ना तो वो आपका ट्रांजिशन हो जाता। जैसे एक अगला सवाल पढ़ाता हूँ, ये क्या है, What feature will you use to apply motion effect in between a slide exist and another enter? ये क्या रहेगा? Sir can, sir can voice typing replace keyboard typing? मतलब आप किस वे में पूछ रहे हैं, कहाँ पे एग्जाम पर्सपेक्टिव पूछ रहे हैं या कैसे? मतलब भाई आप जैसे वॉइस बोल के टाइप करते हो तो क्या ये कीबोर्ड टाइपिंग को रिप्लेस कर देगा? वो डिपेंड करता है यूज़र टू यूज़र। मैं क्वेश्चन बनाता हूँ, बोल बोल के बना लूँ ठीक है, लेकिन लिख के उसमें थोड़ी बहुत करेक्शन हो जाए तो किए भी जा सकते हैं, डिपेंड करता है यूज़र पे वो। अच्छा, इन फ्यूचर की बात कर रहे हो क्या आप लोग? इन फ्यूचर तो चैट जीपीटी ने जगह ले ली है, ठीक है ना। इन फ्यूचर तो आप एक बार बोलोगे वो काम ऑटोमेटिक अपने आप ही हो जाएगा, ये टाइपिंग करने का इतना नीड ही नहीं होगा। जी, इस क्वेश्चन का ठीक आंसर स्लाइड ट्रांजिशन है, क्योंकि अभी समझ में आ गया ना आपको कि एक स्लाइड जब आती है दूसरी स्लाइड, एक स्लाइड और दो स्लाइड के बीच का जो इफेक्ट होता है ना उसको आप लोग जो है ना वो ट्रांजिशन ही कहा करते हो, ठीक है ना। दो स्लाइडों के बीच का इफेक्ट जो होता है आपका उसको आप लोग ट्रांजिशन के नाम से ही जाना करते हो, ये याद रखना आप लोग, ठीक है। चलिए, ये क्वेश्चन आप आज की क्लास इतनी ही है, ये क्वेश्चन आपके लिए देके जा रहा हूँ। The selected design template can applied, ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, आप कमेंट में इसका जवाब दीजिएगा। ये पर्टिकुलर क्लास कैसी लगी आपको मुझे आप लोग फीडबैक जरूर दीजिएगा। मेरा टेलीग्राम हैंडल है, आप लोग जरूर ज्वाइन करना, इस क्लास का पीडीएफ फाइल आपको वहां पे मिल जाएगा। और इसके अलावा मेरा कूपन कोड आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो, सुनील बी, ठीक है ना। इसके लिए ये कूपन कोड है आपका, कोई भी आप कोर्स लोगे तो उस पर आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर देना। मिलता हूं आप लोगों को मैं अपनी अगली क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखना। राधे राधे आप सभी प्यारे बच्चों को। सेशन अच्छा था तो फीडबैक जरूर दीजिएगा आप लोग, ठीक है। थैंक यू सो मच, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद क्लास में पधारने के लिए, आने के लिए। शुक्रिया बेटा, शुक्रिया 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 बहुत।